Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter 701 से 710। अगले दिन भोर में ध्यान कर रहे देवेश को बगल के कमरे से कुछ हलचल महसूस हुई। अपनी दिव्य भावना को जारी करते हुए उन्होंने पाया कि कैंग यान, ली वान और फी जियान चुपचाप चले गए थे। जाहिर तौर पर वहां की स्थिति की जांच करने के लिए आरोही स्वर्ग चट्टान की ओर बढ़ रहे थे। दूसरी ओर फी यू रात भर अत्यधिक शराब पीने के बाद बिल्कुल भी नहीं उठी और वर्तमान में अपने बिस्तर पर गंदे तरीके से लेटी हुई थी। उसके वस्त्र उसकी शुद्ध सफेद जांघों को केवल आधा ढक रहे थे, जिससे देवेश की दृष्टि घूम गई जब उसने उसकी ओर देखा। असहायता से अपना सिर हिलाते हुए देवेश चुपचाप चला गया और अपनी मार्शल चाची के लिए विनम्रता की कुछ झलक बनाए रखने की कोशिश में उसे बिस्तर से ढक दिया। दोपहर तक ऐसा नहीं हुआ था कि फी यू आलस्य से उठी, हाथ बढ़ाया और खिड़की के पास चली गई। कुछ देर चुपचाप वहीं खड़ी रही। अरे छोटे मार्शल भतीजे, चलो बाहर चलें और शहर को देखें, फी यू ने अचानक सुझाव दिया। लेकिन कैंग यान मार्शल अंकल ने कहा कि जब तक वे सराय में वापस नहीं आ जाते तब तक हमें यहीं इंतजार करना चाहिए। देवेश ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं। आराम करो, फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में आमतौर पर कोई खतरा नहीं होगा और अगर कोई लड़ाई छिड़ भी जाती है तो सिटी लॉर्ड्स मेंशन के लोग इसे संभाल लेंगे। फी यू चली गई और इत्मीनान से देवेश के बगल में अपने आकर्षक तल पर बैठ गई। सुगंधित सांस छोड़ते हुए वह उसे मनाती रही, चलो चलें, ऐसा बहुत कम होता है कि हमें यहाँ आने का मौका मिलता है। अगर हम यहाँ इस भरे हुए कमरे में ही बैठे रहें तो इसका कोई मतलब नहीं है। कैंग यान और वे शायद कुछ दिनों तक वापस नहीं आएंगे। क्या हमें पूरे समय यहीं बैठकर इंतजार करना चाहिए? जैसे ही उसने ऐसा कहा, फी यू ने बेईमानी से देवेश के चारों ओर अपनी बाहें लपेट लीं और अपनी आश्चर्यजनक रूप से नरम और लोचदार पूंजी को उसके कंधे पर दबा दिया। देवेश का चेहरा काला पड़ गया। अच्छा ठीक है, चलो यहीं रुककर तुम्हें मेरा फायदा उठाने से अच्छा है। तुच्छ कमीना, फी यू ने गुस्से से अपने दांत पीस लिए। दोनों ने जल्दी से सराय छोड़ने और व्यस्त सड़क पर चलने से पहले सफाई करने में कुछ समय लिया। भले ही फी यू ने ऐसा प्रस्ताव नहीं दिया था, देवेश ने बाहर जाने की योजना बनाई थी। ओल्ड मैन डू ने कहा था कि चूंकि हजार साल का दानव फूल खिलने वाला था, इसलिए दुनिया भर से बहुत सारे उत्कृष्ट कीमियागर और शक्तिशाली कृषक यहाँ एकत्रित होंगे। जहां बहुत सारे लोग थे, वहां बहुत सारे संसाधन थे। विभिन्न प्रकार की दुर्लभ जड़ी बूटियां, स्पिरिट घास और स्पिरिट औषधियां, जिन्हें आमतौर पर पाना मुश्किल होता था, यहाँ दिखाई देंगी। देवेश को इनमें से कुछ जड़ी बूटियां एकत्र करने की आवश्यकता थी। हालांकि उन्हें वर्तमान में कीमिया का अभ्यास करने के लिए सोअरिंग हेवन संप्रदाय द्वारा जड़ी बूटियां प्रदान की जा रही थीं, फिर भी उन्हें दूसरों की खोज करने की जरूरत थी, सबसे पहले अपनी खेती के लिए और दूसरे प्राचीन दानव कबीले के लिए। जब उन्होंने डेमन गॉड सिटाडेल छोड़ा तो ली रोंग ने उन्हें आवश्यक सेंट पिल को परिष्कृत करने के लिए आवश्यक सामग्रियों की एक सूची दी। इतने लंबे समय के बाद देवेश ने इन जड़ी बूटियों को लगभग पूरी तरह से एकत्र कर लिया था, लेकिन अभी भी कुछ जड़ी बूटियां उसे मिलनी बाकी थीं।
इस बार फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी की यात्रा एक दुर्लभ अवसर था। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी के अंदर कई दुकानें और किसान थे, लोग एक महान नदी की तरह सड़कों पर बहते थे। जब वे सड़कों पर टहल रहे थे तो फ़ी यू ने देवेश की बाह को आत्मीयता से पकड़ रखा था। उनके सुंदर पुरुष और सुंदर महिला के संयोजन ने कई लोगों का ध्यान आकर्षित किया। मार्शल आंटी, क्या यह थोड़ा अनुचित नहीं है? देवेश को कुछ ज्यादा ही असहज महसूस हुआ। जब वे चलते थे तो कभी कभी उनका अत्यधिक शारीरिक संपर्क हो जाता था, जिससे उन्हें कुछ असुविधा होती थी। यह कैसे अनुचित है? मैं तुम्हारी सुरक्षा के लिए जिम्मेदार हूँ, छोटे कमीने, तुम मुझे यह नहीं बताओगे कि तुम अपनी मार्शल चाची पर प्रतिक्रिया कर रहे हो, है न? फ़ी यू ने उसकी ओर देखा और मीठी मुस्कान दी। देवेश ने कंधे उचकाए, मैं एक जवान आदमी हूँ और यह एक सामान्य घटना है। ठीक है, छोटी मोटी बातों को लेकर अपने आप को तनाव में मत डालो, फ़ी यू ने हंसते हुए कहा। ऐसा लग रहा था जैसे वह बहुत आनंद ले रही हो। चलते हुए उसने धीरे से देवेश से फुसफुसाया। रास्ते में उनके मार्गदर्शन में देवेश सटीक रूप से यह भेद करने में सक्षम था कि कौन राक्षस जाति से था और कौन राक्षस जाति से था। टोंग जुआन क्षेत्र में मानव, दानव और राक्षस जाति अन्य सभी जातियों पर हावी थी, जिसमें मनुष्य सबसे अधिक संख्या में थे। उसके बाद दानव जाति थी, जबकि राक्षस जाति में सबसे कम सदस्य थे। मॉन्स्टर रेस की कमी का मूल कारण बीस्ट ट्रांसफॉर्मेशन तालाब था। Beast transformation pond monster race का मुख्य आधार था। जब एक मॉन्स्टर बीस्ट ताकत के एक निश्चित स्तर तक पहुंच जाता था तो वे बीस्ट ट्रांसफॉर्मेशन पॉन्ड की सहायता से मानव रूप धारण कर सकते थे और ज्ञान और भावना प्राप्त कर सकते थे, जो मानव रेस पावर हाउस से कमतर नहीं थी। यह कहा जा सकता है कि मानव रूप वाली प्रत्येक राक्षस जाति एक वास्तविक स्वामी थी। यह अन्य दो जातियों से बहुत अलग थी। हालांकि यह पूरी कहानी नहीं थी। राक्षस जातियों के कुछ दुर्जेय सदस्य थे जो जन्मजात रूप से मानव रूप धारण करने की क्षमता रखते थे, और कुछ राक्षस जातियों में उत्कृष्ट योग्यता थी जो जानवर परिवर्तन तालाब की सहायता के बिना मानव रूप प्राप्त कर सकते थे। ये मॉन्स्टर रेस के सच्चे अभिजात वर्ग सर्वोच्च शक्तियां थे। फ़ी यू के स्पष्टीकरण से देवेश को काफी समझ और अंतर्दृष्टि प्राप्त हुई। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी के अल्केमिस्ट गिल्ड के स्वामित्व और संचालन वाली एक दुकान के अंदर देवेश असहाय दिखने से पहले कुछ चक्कर तक चला। उसे वह कोई भी जड़ी बूटी नहीं मिली जिसकी वह तलाश कर रहा था। छोटे भाई, मैंने तुम्हें कई बार आते देखा है, लेकिन कभी कुछ नहीं खरीदा। क्या ऐसा हो सकता है कि मेरी दुकान की चीजें तुम्हें पसंद नहीं हैं? दुकानदार पूछे बिना नहीं रह सका। देवेश ने अपना सिर हिलाया, ये सभी अच्छी चीजें हैं, लेकिन ये वो नहीं है जिसकी मैं फिलहाल तलाश कर रहा हूँ। क्या छोटा भाई एक कीमियागर है? देवेश ने हल्के से सिर हिलाया और अपना अल्केमिस्ट टोकन दिखाया। दुकानदार ने टोकन लिया और उसकी अभिव्यक्ति और भी मैत्रीपूर्ण होने से पहले एक पल के लिए इसकी जांच की। मुझे नहीं पता कि यह छोटा भाई क्या खोज रहा है, इसलिए यदि यह सुविधाजनक है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं? मैं इस तरह से छोटे भाई पर नजर रखने में मदद कर सकता हूँ। सिर हिलाते हुए देवेश ने सहजता से उन जड़ी बूटियों के नाम बताए जिनकी उसे तलाश थी। दुकानदार का चेहरा अजीब हो गया और उसने सिर हिलाया। छोटे भाई जिन औषधीय जड़ी बूटियों की खोज कर रहे हैं वे केवल बहुत विशिष्ट वातावरण में उगती हैं और इसलिए कीमती और दुर्लभ हैं।
ऐसी चीजें इस स्टोर में दिखाई देने की संभावना नहीं है। यदि आप उन्हें प्राप्त करना चाहते हैं तो यह आसान नहीं होगा। छोटा भाई ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट में जाकर देखना चाह सकता है। अगर आप भाग्यशाली रहे तो आपको कुछ लाभ हो सकता है। व्यापारिक जिला देवेश के चेहरे के भाव बदल गए। अच्छा है, इस भव्य अवसर के लिए सिटी लॉर्ड और दो वाइस सिटी लॉर्ड्स ने विशेष रूप से शहर का एक क्षेत्र नामित किया है, जहां दुनिया भर के कीमियागर सामान का आदान प्रदान कर सकते हैं। यहाँ कई उत्कृष्ट कीमियागर हैं जिन्होंने दुर्लभ और बहुमूल्य जड़ी बूटियां एकत्र की हैं, जिनका वे उपयोग नहीं करते हैं और जिन चीजों की उन्हें आवश्यकता है उन्हें बदलने के लिए तैयार हैं। छोटा भाई वहां जा सकता है और अपनी किस्मत आजमा सकता है। व्यापारिक जिला कहाँ है? दुकानदार ने सहृदयता से देवेश को सही दिशा बताई। देवेश ने थोड़ा सिर हिलाया और फी यू के साथ संकेतित जिले के लिए रवाना होने से पहले धन्यवाद दिया। आधे घंटे के बाद देवेश की नजर एक खुले चौराहे पर पड़ी जहां एक जीवंत दृश्य हो रहा था और वह हल्की सी मुस्कान दिखाने से खुद को नहीं रोक सका। क्या यह जगह आपको कुछ याद दिलाती है? देवेश को अजीब तरह से हंसते देख फी यू खुद को पूछने से नहीं रोक सकी। देवेश ने लापरवाही से उत्तर दिया, हाँ, मेरे संप्रदाय की कुछ पिछली घटनाएं। उसके सामने का दृश्य, जिसमें अनगिनत लोग स्टॉल लगा रहे थे और आगे पीछे सौदेबाजी कर रहे थे, उसे उस समय की याद आ गई जब वह एक युवा, कमजोर लड़का था और high heaven pavilion, storm house और ब्लड बैटल गैंग द्वारा स्थापित ब्लैक वाइंड ट्रेड मार्केट का दौरा करता था। इस प्रकार की खरीद फरोख्त के दृश्य से उसे यह भ्रम हुआ कि वह उन सरल समय में वापस चला गया है। बेशक यह व्यापारिक जिला किसी जंगल से घिरा नहीं था या तीन संप्रदायों के कुलीन शिष्यों द्वारा संचालित नहीं था। इधर उधर नजरें घुमाने के बाद देवेश यह जानकर हैरान रह गए कि यहाँ कई स्टॉल मालिक वास्तव में अल्केमिस्ट थे। उन्होंने अपनी पहचान प्रकट करने के लिए अपने अल्केमिस्ट टोकन को अपनी छाती पर लटका लिया था। कुछ सामान्य किसान भी थे जिन्होंने बाहर जाकर स्पष्ट रूप से अच्छी जड़ी बूटियां प्राप्त की थीं, जो संभावित खरीदारों के लिए अपने बूथों के पीछे इंतजार कर रहे थे। वहां खरीदने के लिए चीजें थीं और बेचने के लिए चीजें थीं। पूरा दृश्य अविश्वसनीय रूप से जीवंत था। यहाँ तक कि ऐसे लोग भी थे जिन्होंने कीमियागरों से गोलियां परिष्कृत करने में मदद करने के लिए संकेत लटकाए थे। यहाँ सब कुछ मूल रूप से जड़ी बूटियों और गोलियों से संबंधित था और हवा में एक मोटी औषधीय सुगंध फैली हुई थी। देवेश ने अपने पैर उठाए और विभिन्न स्टॉलों के बीच आगे पीछे घूमते हुए चलना शुरू कर दिया। यह एक पुरस्कृत अनुभव था। कई जड़ी बूटियां जिनका मिलना लगभग असंभव था, वास्तव में यहाँ प्रकट हुई। अधिकांश विक्रेताओं के पास भुगतान के लिए कोई विशेष अनुरोध नहीं था और अधिकांश चीजें पर्याप्त क्रिस्टल स्टोन्स के साथ खरीदी जा सकती थीं। सौभाग्य से देवेश के पास कई क्रिस्टल स्टोन थे। हालांकि उनके क्रिस्टल पत्थरों का बड़ा हिस्सा प्राचीन दानव कबीले के लिए छोड़ दिया गया था, फिर भी उन्होंने जो कुछ अपने पास रखा था वह अभी भी उनके अमीर माने जाने के लिए पर्याप्त था। इन विक्रेताओं के साथ बार बार मोलभाव करते हुए देवेश ने जल्द ही कुछ जड़ी बूटियां हासिल कर लीं। इस प्रक्रिया के दौरान फी यू ने एक बड़ी भूमिका निभाई। देवेश ने कभी उम्मीद नहीं की थी कि उसकी इस मार्शल आंटी के पास इस क्षेत्र में इतना अभूतपूर्व कौशल होगा। वह अपनी तेज बुद्धि और जीभ के साथ साथ अपनी महान सुंदरता का उपयोग करके इन विक्रेताओं को निर्दयता से कुचलने के लिए अक्सर उन्हें इन कीमती जड़ी बूटियों को बहुत कम कीमत पर प्राप्त करने की अनुमति देती है।
जितनी कीमत पर उन्हें शुरू में बेचा जा रहा था। आधे दिन के बाद देवेश ने काफी कीमती जड़ी बूटियां एकत्र कर लीं और उनमें से कुछ की उसे प्राचीन दानव कबीले की संत गोली के लिए आवश्यकता थी। वह बहुत संतुष्ट था। मैंने आज बहुत सारे क्रिस्टल स्टोन्स बचाने में आपकी मदद की, तो आप मुझे धन्यवाद देने की क्या योजना बना रहे हैं? मीठी मुस्कान के साथ पूछते हुए फी यू ने देवेश की बाह को थोड़ा कसकर पकड़ लिया। आप जो भी पेय चाहें खरीद लें। फी यू की खूबसूरत आंखें चमक उठीं और वह खुशी से चिल्लाई, लिटिल मार्शल नेफ्यू, तुम सच में जानते हो कि अपनी मार्शल चाची को कैसे खुश करना है। लेकिन आपको नशे में धुत होने की अनुमति नहीं है, अन्यथा जब कैंग यान और वे वापस लौटेंगे तो वे शिकायत करेंगे। मुझे पता है, फी यू ने हल्के से अपने होंठ मोड़े। जब वे सोच विचार कर बोल रहे थे तो उनसे कुछ ही दूरी पर अचानक उत्साहित आवाजें गूंज उठीं, जैसे कि उनकी भीड़ ने कुछ अविश्वसनीय खोज लिया हो। अगले ही पल देवेश को स्पष्ट रूप से हवा में एक फीकी सुगंध महसूस हुई। जैसे ही यह सुगंध उसकी नाक में गई, उसे अपने अंतःस्थल तक एक शीतल, ताजगी भरी अनुभूति महसूस हुई। देवेश और फी यू की आंखें एक साथ चमक उठीं और उन्होंने एक दूसरे पर सरसरी नजर डाली। वे जानते थे कि असली खजाना सामने आ गया है। देवेश ने उस जगह की ओर नजर घुमाई जहां से हंगामा शुरू हुआ था, तो पाया कि शोर मचाने वाली तीन परतों वाली भीड़ पहले से ही मौजूद थी। सौभाग्य से भीड़ में अंतराल के माध्यम से देवेश को अभी भी एक फीकी बहुरंगी रोशनी खिलती हुई दिखाई दे रही थी। चलो देखते हैं, फी यू ने भीड़ की ओर बढ़ते हुए देवेश का हाथ खींचते हुए कहा। हालांकि काफी प्रयास के बाद भी वे दोनों भीड़ के बीच से अपना रास्ता नहीं बना सके और इसके बजाय केवल अन्य खरीदारों को पुकारते हुए सुन सके, भाई, तुम यह चीज किस लिए बेच रहे हो? दस संत गोलियां, थोड़ी वृद्ध आवाज ने उत्तर दिया। ये शब्द कहे जाने के तुरंत बाद लोगों की भीड़ शांत हो गई। भाई, यह बहुत महंगा नहीं है। सेंट पिल्स को यूं ही परिष्कृत नहीं किया जा सकता। इस दुनिया में केवल मुट्ठी भर कीमियागर ही हैं जो सेंट पिल्स को परिष्कृत करने में सक्षम हैं। आप अचानक दस मांग रहे हैं, क्या आपको नहीं लगता कि यह थोड़ा अपमानजनक है? यह सही है, क्या आप इस चीज को अन्य जड़ी बूटियों या क्रिस्टल स्टोन्स से नहीं बदल सकते? किसी कलाकृति के बदले इसका आदान प्रदान कैसा रहेगा? मेरे पास कुछ स्पिरिट ग्रेड टॉप रैंक कलाकृतियां हैं जिनमें से आप चुन सकते हैं। दस सेंट पिल्स, मुझे केवल दस सेंट पिल्स चाहिए। यदि आपके पास कोई सेंट पिल्स नहीं है तो कृपया चले जाएं। भाई, क्या आप नियमों को थोड़ा बढ़ा नहीं सकते? इतना अनुचित मत बनो। यह आदमी बहुत घमंडी है। क्या यह चीज संभवतः दस सेंट पिल्स के बराबर हो सकती है? बकवास। मुझे लगता है यह आदमी गरीबी से पागल हो गया होगा। बड़े भाई, अगर आप यह चीज मुझे दे दें तो मैं अभी से आपकी हो सकती हूँ। यह कैसा रहेगा? एक सुंदर आवाज आई। अरे बदचलन औरत, तुझे जरा भी शर्म नहीं आती? किसी ने तुरंत तिरस्कारपूर्वक पुकारा। अपनी शक्ल सूरत के आधार पर क्या आप इस तरह की योजना को अंजाम देने की कोशिश करने की हिम्मत करते हैं?
आपके पास वास्तव में कोई आत्मजागरूकता नहीं है। यह आपका कोई खास काम नहीं है। आवाजें तेज हो गईं और दृश्य तेजी से और अधिक गंदा हो गया। स्क्रैम एक चौंका देने वाली तेज आवाज आई, जिससे सभी के कान के पर्दे बजने लगे, जिससे भीड़ तुरंत शांत हो गई। कुछ कमजोर कृषकों के कानों से तो खून भी बह रहा था। जाहिर है, हर किसी के अपने बूथ के सामने इतना शोर मचाने के कारण विक्रेता थोड़ा नाराज हो गया था। विक्रेता ने धीमे लेकिन दृढ़ स्वर में कहा, मैं खुद को दोबारा नहीं दोहराना चाहता, अगर आप मेरी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकते तो चले जाओ। थर्ड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट भीड़ में से कुछ लोग चिल्लाए। विक्रेता से निकलने वाली हल्की आभा ने सभी को यह एहसास कराया कि उसकी ताकत कितनी अधिक थी, जिससे कई लोग जो इस स्थिति का लाभ उठाने की उम्मीद कर रहे थे, आहें भरने लगे और धीरे धीरे पीछे हट गए। पहली नजर में यह स्पष्ट था कि यह विक्रेता एक उग्र और निर्णायक व्यक्ति था जिसने अपने उचित हिस्से से अधिक खून देखा था। जो कोई भी उसका फायदा उठाने की कोशिश करेगा, वह निश्चित रूप से अपने लिए और अधिक मुसीबतें ही लेकर आएगा। हालांकि अभी भी कई लोग ऐसे थे जो पीछे रह गए और विक्रेता से मोलभाव करने की कोशिश करते रहे। दुर्भाग्य से विक्रेता हमेशा अपना सिर हिलाता था और दस सेंट पिल्स की अपनी मूल कीमत पर जोर देता था। धीरे धीरे बूथ के सामने लोगों की संख्या कम हो गई जब तक कि यह लगभग सुनसान जगह नहीं बन गई। देवेश और फीयू आखिरकार बूथ के सामने पहुंचे और जो कुछ बेचा जा रहा था उसे देखकर उनकी आंखें चमकने से खुद को रोक नहीं सके। विक्रेता के सामने एक हथेली के आकार का शुद्ध सफेद कमल था जो सबसे शुद्ध बर्फ से बना हुआ प्रतीत होता था, लेकिन वास्तव में इसके फूल से एक मजबूत जीवन शक्ति निकल रही थी, जबकि इसमें से एक हल्की खुशबू आ रही थी जिसने देवेश और फी यू दोनों को रोमांचित कर दिया। आरामदायक, सुखद अनुभूति जिसने उनकी आत्माओं को भी प्रभावित किया, जिससे उनके विचार सामान्य से अधिक स्पष्ट और तेज हो गए। एक दुर्लभ खजाना, देवेश ने तुरंत निष्कर्ष निकाला। Ice heart snow lotus Fi You ने तुरंत घबराकर पुकारा, जल्दी से नीचे बैठ गई और तेज सांस लेने से पहले अपनी खूबसूरत आंखों से बर्फ के कमल की जांच की, क्या यह दस हजार साल से अधिक पुराना हो सकता है? जैसे ही यह बयान सामने आया, यांका के हाव भाव बहुत बदल गए। एक मूल्यवान खजाना बन जाएगी, इस बर्फ के कमल का तो जिक्र ही नहीं, जो अपनी स्थापना की शुरुआत से ही स्पष्टतः सामान्य नहीं था। विक्रेता का चेहरा जो हमेशा शांत रहता था, थोड़ा सा हिल गया। उसने अपनी आंखें फी यू की ओर घुमाई और थोड़ा सिर हिलाया, आखिरकार कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास कुछ दृष्टि हो। फी यू ने हल्के से मुस्कुराते हुए कहा, ऐसा नहीं है कि मैं अकेला हूं जो आपके सामान की गुणवत्ता का आकलन कर सकता हूं, यह सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके पास ज्ञान है जो सच्चाई प्रकट नहीं करना चाहते हैं। जो लोग इस बर्फ के कमल को चाहते थे, वे स्पष्ट रूप से इस उम्मीद में इसके मूल्य पर जोर नहीं देंगे कि विक्रेता की आंखें इतनी उत्सुक नहीं थीं कि वे मोलभाव कर सकें। क्या आप वास्तव में इसके बदले में केवल दस सेंट पिल्स स्वीकार करने को तैयार हैं? फी यू ने धीरे से पूछा।
जिस पर विक्रेता ने दृढ़ता से सिर हिलाया। फ़ी यू ने अपना सिर हिलाया और आह भरी, दस सेंट पिल्स की कीमत वह नहीं चुका सकती थी। सेंट ग्रेड गोलियाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिसे कोई भी परिष्कृत कर सके, यहाँ तक कि सेंट ग्रेड अल्केमिस्ट्स के पास भी किसी को परिष्कृत करते समय विफलता की एक बड़ी संभावना होगी। वैसे तो सेंट ग्रेड गोलियाँ हमेशा महँगी होती थीं, उनमें से दस के साथ कोई भी एक छोटे शहर का खर्च वहन करने में सक्षम होगा। किसी भी सामान्य कृषक के लिए अपने पूरे जीवन काल में दस सेंट पिल्स देखना मूल रूप से असंभव होगा। मार्शल आंटी, क्या यह चीज़ किसी की आत्मा को पोषित कर सकती है? देवेश की भी खजानों पर पैनी नज़र थी, लेकिन आखिर उसके पास अनुभव की कुछ कमी थी, इसलिए वह इस बर्फ़ के कमल को तुरंत नहीं पहचान सका। इसके विपरीत फ़ी यू अलग थी। हालाँकि वह कीमियागर नहीं थी, लेकिन वह कई वर्षों तक जीवित रही थी, इसलिए उसकी दृष्टि और ज्ञान देवेश की तुलना में काफ़ी व्यापक था। यह आश्चर्य की बात नहीं थी कि वह एक नज़र में इस आइस हार्ट स्नो लोटस और इसकी सही उम्र को पहचानने में सक्षम थी। इन, यह एक दुर्लभ खजाना है जो किसी की आत्मा को पोषण दे सकता है। फ़ी यू ने हल्के से सिर हिलाया, आपको इसे एक गोली में परिष्कृत करने की भी आवश्यकता नहीं है, आप इसे सीधे निगल सकते हैं। जो कोई भी ऐसे आइस हार्ट स्नो लोटस का सेवन करेगा, उसे अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा की ताकत में भारी वृद्धि का अनुभव होगा। लेकिन यह अजीब है, यह चीज़ मिलना बेहद कठिन है, आप इसे स्वयं क्यों नहीं ले लेते और इसके बदले दस सेंट पिल्स लेना चाहते हैं? विक्रेता ने स्पष्ट रूप से कहा, स्वाभाविक रूप से मेरे पास अपने स्वयं के कारण हैं, स्पष्ट रूप से आगे बताने को तैयार नहीं, क्या आपके पास पर्याप्त सेंट पिल्स हैं? यदि वे आपके पास हैं तो हम अभी सौदा कर सकते हैं, यदि नहीं हैं तो मेरा समय बर्बाद न करें। फ़ी यू ने अपने होठों को थोड़ा सा सिकोड़ लिया, इस विक्रेता के बारे में उसकी राय काफ़ी कम हो गई। देवेश ने कुछ देर सोचा, फिर पूछा, क्या आप मुझे इतनी सारी सेंट पिल्स इकट्ठा करने के लिए कुछ दिन दे सकते हैं? तुम्हें कब तक चाहिए? विक्रेता की नज़र देवेश पर पड़ी। तीन दिन। विक्रेता ने स्पष्ट रूप से उत्तर दिया, मैं आपको समय दे सकता हूँ, लेकिन मैं गारंटी नहीं दे सकता कि मैं इसे तब तक नहीं बेचूँगा। देवेश ने भौहें सिकोड़कर कहा, लेकिन मेरे पास अभी केवल एक सेंट पिल है। यह तुम्हारी समस्या है। विक्रेताओं के अड़ियल रवैये को देखकर देवेश ने फिर कुछ कहने की जहमत नहीं उठाई। एक खजाना जो किसी की आत्मा को पोषण दे सके, वह वास्तव में कुछ ऐसा था जो वह चाहता था, लेकिन दस सेंट पिल्स को परिष्कृत करने के लिए कीमिया में उसकी वर्तमान दक्षता के साथ भी उसे तैयार करने में अभी भी कुछ समय लगेगा। कम से कम उसे कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ एकत्र करने की आवश्यकता होगी जो spirit grade top rank grade अधिमानतः सेंट ग्रेड से कम न हो। एक पूरक स्पिरिट एरे और असंख्य औषधि दूध की सहायता से देवेश को विश्वास था कि वह तीन दिनों में दस सेंट पिल्स को परिष्कृत कर सकता है। निःसंदेह उसे जो कीमत चुकानी होगी वह बहुत बड़ी होगी क्योंकि वह निश्चित रूप से रास्ते में अनगिनत सामग्रियाँ बर्बाद कर देगा। जैसे ही वह विचार कर रहा था कि क्या ऐसा करना अभी भी उचित होगा, अचानक कोई उसके पास आ गया। देवेश ने इस नवागंतुक की ओर देखा और पाया कि यह वास्तव में उसकी उम्र के आसपास एक सुंदर दिखने वाला युवक था। युवक ने भी देवेश की ओर देखा और जैसे ही उनकी नज़रें मिली, वे दोनों आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके।
दोनों को लगा कि दूसरे पक्ष की ताकत उत्कृष्ट थी। फ़ी यू की खूबसूरत आँखें भी चमक उठीं जब उसने इस युवक को उत्सुकता से देखा। युवक ने अचानक एक संयमित लेकिन मनमोहक मुस्कान दिखाई, जिससे उसके आसपास की दुनिया पहले की तुलना में थोड़ी अधिक धूपदार लगने लगी। यह आइस हार्ट स्नो लोटस काफ़ी अच्छा है, युवक ने देवेश से अपनी नज़रें हटा लीं और अपना ध्यान सामने रखे खजाने पर केंद्रित कर दिया। दस संत गोलियाँ, विक्रेता ने फिर भी उदासीनता से कहा। अच्छा मुझे यह चाहिए, युवक ने हल्के से सिर हिलाया। देवेश और फ़ी यू दोनों के चेहरे पर स्तब्ध भाव थे और यहाँ तक कि विक्रेता भी सदमे की स्थिति में लग रहा था। उसने कहा, पहले मुझे दस सेंट गोली दो, फिर यह तुम्हारी हो जाएगी। उसे स्पष्ट रूप से विश्वास नहीं था कि इतना युवा व्यक्ति अचानक दस सेंट पिल्स लेकर आ सकता है। हालाँकि युवक की धूप भरी मुस्कान फीकी नहीं पड़ी और उसने लापरवाही से एक यूनिवर्स बैग विक्रेता की ओर उछाल दिया। इसे स्वयं जांचें। ठीक दस। यदि आप और अधिक चाहते हैं तो मुझे डर है कि मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। विक्रेता ने जाँच करने के लिए अपनी दिव्य इंद्रिय जारी की और एक क्षण बाद खुशी से मुस्कुराया। खड़े होकर उसने जल्दी से अपना स्टॉल पैक किया और दूर चला गया। उसकी आकृति जल्द ही बिना एक शब्द भी कहे गायब हो गई। देवेश और फ़ी यू दोनों अवाक रह गए। दूसरी ओर युवक हल्के से मुस्कुराया। उसने अपना हाथ बढ़ाया जो एक युवा युवती की तरह गोरा लग रहा था और ध्यान से आइस हार्ट स्नो लोटस को उठाया। उसे दूसरे यूनिवर्स बैग में रख दिया और दोस्ताना अंदाज में देवेश को सिर हिलाया, मैं करूँगा। ऐसा लगता है कि मैं इस मित्र के साथ अभद्र व्यवहार कर रहा हूँ। आप जिस चीज़ की तलाश में थे, उसका फ़ायदा उठा रहा हूँ। मुझे आशा है कि आप मुझे माफ़ कर सकते हैं। आखिरकार हर कोई अच्छी चीज़ें चाहता है। कोई बात नहीं, देवेश ने हल्के से सिर हिलाया। इस पर युवाओं के साथ मोलभाव करने का कोई इरादा नहीं दिखाया। वह बर्फ़ का कमल खरीदने का जोखिम नहीं उठा सकता था, जबकि दूसरा पक्ष खरीद सकता था। वास्तव में कहने के लिए और कुछ नहीं था। इन फिर अलविदा, युवक के यह कहने के बाद वह तेज़ी से भीड़ में गायब हो गया। वह बच्चा, उसकी पृष्ठभूमि किस प्रकार की है? फेई यू ने लंबे समय तक अनुपस्थित रहने के बाद कहा, फिर भी कुछ हद तक स्तब्ध, टेन सेंट पिल्स उसने पलकें भी नहीं झपकाई। उसकी पृष्ठभूमि अविश्वसनीय होनी चाहिए, देवेश ने उस दिशा की ओर देखा, जिसमें युवक गायब हुआ था, उसके ऊपर। वह खुद एक बहुत उच्च स्तर का कीमियागर है। आपको कैसे मालूम, फ़ी यू ने उत्सुकता से पूछा। उनकी उंगलियों में गोलियों की सुगंध थी, और वह सुगंध स्पिरिट ग्रेड गोलियों की थी, शायद पूरे साल खुद को कीमिया में डुबाने की वजह से। फ़ी यू सदमे में अपना मुँह ढकने से खुद को नहीं रोक सकी, क्या इसका मतलब यह नहीं है कि वह भी आपके समान स्तर पर है? इतना युवा, लेकिन स्पिरिट ग्रेड की गोलियों को परिष्कृत करने में सक्षम, यह कुछ ऐसा नहीं था जिसे कोई सामान्य व्यक्ति पूरा कर सकता था। मीना एक spirit grade low rank alchemist भी थी, लेकिन वह देवेश से बड़ी थी। लेकिन कुछ देर पहले का युवक देवेश की ही उम्र का लग रहा था। नहीं, देवेश ने गंभीर भाव से अपना सिर हिलाया, वह मुझसे भी बेहतर हो सकता है।
इस बार फ़ी यू इतनी सदमे में थी कि वह बोल नहीं पा रही थी। मूल रूप से उसने सोचा था कि देवेश जैसा राक्षस हर सौ साल में केवल एक बार इस दुनिया में दिखाई देगा, लेकिन अब फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में पहुँचने के बाद वह वास्तव में एक और राक्षस से मिली थी। हालाँकि वह असली जिगोलो जैसा दिखता है, जबकि मैं ऐसा नहीं हूँ, देवेश अचानक गर्व से मुस्कुराया, ज़ाहिर तौर पर उसे दूसरों के दुर्भाग्य पर खुशी हो रही थी। फ़ी यू ने आश्चर्य से अपना सिर हिलाया, आप, वह आपसे थोड़ा अधिक सुंदर है। अगर उसने अपने बाल बढ़ा लिए तो मुझे यकीन है कि उसे निश्चित रूप से एक खूबसूरत युवा महिला समझ लिया जाएगा। हाँ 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 देवेश खिलखिलाकर हंसा, एक आदमी का इस तरह से विकसित होना अपने आप में एक तरह का दुख था। देवेश ने कहा, वापस जाने से पहले देखते हैं कि क्या कुछ और अच्छा है या नहीं। देवेश ने फेई यू को इशारा करते हुए कहा, वह उसके चेहरे पर कुछ हद तक असंतुष्ट भाव के साथ जल्दी से उसके पीछे चली गई। रुको, तुमने कहा था कि तुम मेरे साथ कुछ भी करोगे, मैं पीना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे झूठ बोल रहे थे? आप जो चाहें हम खरीद सकते हैं और उसे पीने के लिए सराय में वापस ले जा सकते हैं। उसके बाद ऐसा लगा जैसे इस जोड़ी ने अपनी सारी किस्मत इस्तेमाल कर ली हो, इसलिए दो घंटे तक ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट में घूमने के बाद भी उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं मिला। जैसे ही वे सराय में वापस जाने की तैयारी कर रहे थे, देवेश और फ़ी यू ने देखा कि एक नया स्टॉल ऊपर जा रहा है और उसके पीछे वाला व्यक्ति अपने यूनिवर्स बैग से एक के बाद एक कीमती जड़ी बूटियाँ ले रहा है। यह देखकर देवेश कुछ उम्मीदें लगाए बिना नहीं रह सका। यह व्यक्ति एक कीमियागर प्रतीत हो रहा था क्योंकि उसके सीने पर एक अल्केमिस्ट गिल्ड टोकन था और यद्यपि वह केवल उससे इस व्यक्ति का ग्रेड नहीं बता सका, लेकिन वह जो जड़ी बूटियाँ निकाल रहा था वे सभी दुर्लभ खजाने थे। चलो देखते हैं, देवेश ने फ़ी यू से कहा और चलते हुए बूथ के सामने खड़ा हो गया और चुपचाप विक्रेता द्वारा अपना सारा सामान निकालने का इंतजार कर रहा था। इलाके के आसपास के लोगों को भी ऐसा लगा कि यहाँ कुछ चल रहा है और जल्द ही कई लोग आसपास जमा हो गए। परिणामस्वरूप अल्केमिस्ट का व्यवसाय बुरी तरह चरमरा गया और उसकी जड़ी बूटियाँ तुरंत छीन ली गईं। जब दर्शकों ने देखा कि इस विक्रेता का यूनिवर्स बैग आखिरकार खाली हो गया तो वे निराश होने से खुद को नहीं रोक सके। विक्रेता ने जल्दी से कहा, कृपया एक मिनट रुकें, मेरा साथी रास्ते में है और उसके पास भी बहुत सारी अच्छी चीजें हैं। यह सुनकर सभी का उत्साह एक बार फिर बढ़ गया और कोई भी नहीं बचा। वे सभी और भी करीब आ गए क्योंकि वे इस बात की प्रतीक्षा कर रहे थे कि और क्या बिक्री के लिए होगा। मित्र, तुम्हें और तुम्हारे साथी को ये सारा खजाना कहाँ से मिला? वे सभी काफी उम्रदराज लग रहे हैं, किसी ने उत्सुकता से पूछा। हे हे, मैं आपको यह भी बता सकता हूँ, हमें वास्तव में गलती से एक रहस्यमयी छोटी सी दुनिया मिल गई। हालाँकि कुछ जड़ी बूटियों के अलावा वहाँ कुछ भी नहीं था जिसे हमने काटा और बेचने के लिए यहाँ लाए थे। आपकी किस्मत सचमुच अच्छी है, कई ईर्ष्यालु लोगों ने देखा और बुदबुदाया। रहस्यमय छोटे संसार सभी आकारों और आकारों में आए। उदाहरण के लिए रहस्यमय छोटी दुनिया जहाँ प्राचीन दानव कबीला रहता है, अपेक्षाकृत बड़ी है।
जहाँ तक कुछ छोटे प्रवेश द्वारों की बात है, उनके प्रवेश द्वार आमतौर पर अच्छी तरह से छिपे हुए थे, लेकिन अगर कोई उन्हें ढूंढ सके तो यह काफी संभव है कि वे प्राचीन किसानों द्वारा छोड़े गए खजाने को ढूँढने में सक्षम होंगे। इसके अलावा कुछ बहुमूल्य खजाने और दुर्लभ जड़ी बूटियाँ इन रहस्यमयी छोटी दुनियाओं में स्वाभाविक रूप से विकसित हो सकती हैं और बहुत पुरानी उम्र तक पहुँच सकती हैं क्योंकि उन्हें परेशान करने वाला कोई नहीं था। निःसंदेह ऐसी भी संभावना थी कि इतनी छोटी दुनिया के अंदर कुछ भी नहीं होगा। सब कुछ खोजने वाले के भाग्य पर निर्भर था। टोंग जुआन क्षेत्र के कई वर्षों तक अस्तित्व में रहने और अनगिनत कृषकों द्वारा इन छिपी हुई रहस्यमयी छोटी दुनियाओं की खोज करने के बावजूद अभी भी कई जगहें थीं जिन्हें खोजा जाना बाकी था। ये रहस्यमयी छोटी दुनियाएँ बंजर भूमि थीं और इनमें से किसी में भी अविश्वसनीय धन हो सकता है। इस स्टॉल के पीछे का कीमियागर और उसका साथी स्पष्ट रूप से बहुत भाग्यशाली थे कि उन्हें ऐसी जगह मिली। यह अकेला ही भीड़ को ईर्ष्यालु बनाने के लिए काफी था। थोड़ी देर बाद एक और अधेड़ उम्र का आदमी आया और अपने पहले के कीमियागर की तरह उसने अपने यूनिवर्स बैग से एक के बाद एक दुर्लभ जड़ी बूटियाँ लेनी शुरू कर दी। हर बार जब वह कुछ बाहर निकालता तो उसे छीनने की कोशिश करने वाले लोगों की भीड़ लग जाती। जो लोग जड़ी बूटियों को खोजने के लिए ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट में आए थे, उनकी दृष्टि आमतौर पर औसत खरीदारों की तुलना में अधिक थी, इसलिए वे स्वाभाविक रूप से इस तरह के महान अवसर को नहीं चूकेंगे। दृश्य इतना जीवंत था कि अल्केमिस्ट और उसके साथी को काम बांटना पड़ा। उनमें से एक ने बिक्री संभाली जबकि दूसरे को क्रिस्टल स्टोन्स मिले, जिससे दोनों काफी व्यस्त रहे। वे दोनों व्यक्ति भी काफी ईमानदार और ईमानदार थे और उन्होंने अपने माल को बढ़ी हुई कीमत पर बेचने का अवसर नहीं लिया, बल्कि उन्हें बाजार मूल्य से थोड़ा अधिक कीमत पर ही बेचा। इससे सभी खरीदारों का उत्साह और भाग लेने की इच्छा बढ़ गई। देवेश पूरे समय ध्यान दे रहा था, लेकिन उसे कुछ भी खरीदने की कोई जल्दी नहीं थी। हालाँकि ये सभी जड़ी बूटियाँ काफी कीमती थीं, फिर भी उसे अभी भी कुछ ऐसा देखना बाकी था जिसकी उसे वास्तव में आवश्यकता थी। अचानक अल्केमिस्ट के साथी ने एक उग्र लाल गोला लिया जो एक छोटे से जलते हुए आग के गोले जैसा था। जैसे ही यह चीज सामने आई, आसपास की हवा में भीषण गर्मी आ गई। हर किसी ने इस परिवर्तन को महसूस किया और इस चीज के भीतर निहित औषधीय गुणों की शक्ति को महसूस किया। तुरंत देखा कि इसकी सतह के ऊपर बहुत सारी घनी रेखाएँ थीं जो एक कल्टीवेटर के मेरिडियन से मिलती जुलती थीं। यह देखते ही देवेश की आँखें चमक उठीं और उसने झट से अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। वहीं कई लोग जो इस वस्तु की गुणवत्ता का आकलन करने में सक्षम थे, उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए। देखते ही देखते एक दर्जन से अधिक बड़े हाथ इस लाल जड़ी बूटी की ओर लपके। फी यू ने चुपचाप अपना पैर जमीन पर पटका और उसके चारों ओर केंद्रित हवा की एक अदृश्य लहर अचानक फैल गई। थर्ड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट शक्ति के इस गुप्त विस्फोट ने देवेश के खिलाफ प्रतिस्पर्धा कर रहे सभी प्रतिद्वंद्वियों को पीछे की ओर ठोकर खाने के लिए मजबूर कर दिया। उसी क्षण देवेश और फी यू ने एक दूसरे पर नजर डाली, दोनों समझकर हल्के से मुस्कुराए। अगले ही पल देवेश के हाथ ने गोल ज्वलंत जड़ी को पकड़ लिया, लेकिन उसने यह अनुमान नहीं लगाया था कि एक और हाथ था जिसने विपरीत दिशा से भी उसे पकड़ लिया। उपस्थित सभी लोगों में से केवल देवेश और यह चुनौतीकर्ता फी यू की छोटी सी चाल से प्रभावित नहीं हुए थे।
इस हाथ के मालिक की ओर देखते हुए देवेश के चेहरे पर आश्चर्य झलकने लगा, जबकि फ़ी यू भी काफ़ी आश्चर्यचकित थी। यह व्यक्ति वास्तव में वह युवक था जिसने पहले दस सेंट पिल्स के साथ आइस हार्ट स्नो लोटस खरीदा था। जब देवेश को पता चला कि उसका प्रतिस्पर्धी कौन है तो विरोधी पक्ष भी उस पर मुस्कुराने लगा। जब बाकी सभी ने अपना संतुलन वापस पा लिया तो उन सभी ने फ़ी यू की ओर बुरी नज़र डाली, लेकिन जब उन्होंने देखा कि सामने वाली पार्टी वास्तव में इतनी खूबसूरत महिला थी तो उनके दिलों का सारा गुस्सा शांत हो गया। हे हे, लगता है कोई अच्छा शो होने वाला है, जिसने भी देवेश और युवक के बीच विवाद देखा वह अपनी हँसी नहीं रोक सका। अन्य सभी का ध्यान भी इस गतिरोध की ओर आकर्षित हुआ। उनमें से प्रत्येक यह अनुमान लगा रहा था कि आखिर में इस बहुमूल्य जड़ी बूटी को कौन जीतेगा। दोस्त, हम फिर मिलेंगे, युवक देवेश की ओर देखकर मुस्कुराया और चमकदार सफ़ेद मुस्कान दिखाई। सचमुच देवेश भी हंसा, उसकी भौहें थोड़ी ऊपर उठीं, क्या तुम भी यही चाहते हो? मेरा मानना है कि मैंने पहले कहा था कि हर कोई अच्छी चीज़ें चाहता है। आसपास बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, तुम्हें मेरे जैसी ही चीज़ें पकड़ते रहने की ज़रूरत नहीं है है ना? देवेश ने सहज भाव से कहा, ऐसा लग रहा था जैसे वह इस युवा को हार मानने के लिए मनाना चाह रहा हो। हालाँकि युवक ने केवल अपना सिर हिलाया, यहाँ निश्चित रूप से कई अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे केवल यह अर्थ फायर कोर चाहिए। क्या संयोग है, मैं भी ऐसा ही करता हूँ। तो क्या करें, युवक की त्योरियाँ चढ़ गईं, उसने भी ऐसी स्थिति का सामना करने की उम्मीद नहीं की थी, इसलिए वह विक्रेता की ओर मुड़ा और पूछा, दुकानदार, क्या आपके पास एक और अर्थ फायर कोर है? विक्रेता ने धीरे से अपना सिर हिलाया, केवल यही एक है। हम दोनों ने उस छोटी सी दुनिया को खोजने में अपनी सारी ताकत लगा दी और कई हज़ार मीटर नीचे खोदने के बाद ही इसे पाया। अर्थ फायर कोर केवल महत्वपूर्ण मात्रा में ज्वाला ऊर्जा वाले स्थानों में भूमिगत दिखाई देंगे और ऐसे वातावरण में भी वे अभी भी दुर्लभ होंगे। इसे अग्नि कोर कहा जाता था क्योंकि इसका निर्माण बड़ी मात्रा में भूमिगत ज्वाला सार को इकट्ठा करके किया गया था और इसके कई चमत्कारिक उपयोग थे। यह उन जड़ी बूटियों में से एक थी, जिनकी देवेश को प्राचीन दानव कबीले के लिए सेंट पिल को परिष्कृत करने के लिए आवश्यकता थी, लेकिन यद्यपि वह नहीं जानता था कि इस युवक को अर्थ फायर कोर की क्या आवश्यकता है, लेकिन यह स्पष्ट था कि वह हार मानने को तैयार नहीं था। इस पर अरे दोस्त, तुम्हें अपनी पकड़ हल्की करनी चाहिए, अगर तुम और अधिक बल का प्रयोग करोगे तो यह अर्थ फायर कोर टूट सकता है। युवक की अभिव्यक्ति बदल गई क्योंकि उसने देखा कि पिछली बार के विपरीत देवेश का रवैया काफ़ी दृढ़ था, उसे लगा कि चीज़ें बदल गई हैं, कुछ हद तक कठिन। आपको भी देवेश हल्के से मुस्कुराए, एक पल के लिए झिझकते हुए बोले, आपने कुछ देर पहले ही वह आइस हार्ट स्नो लोटस खरीदा है, इसलिए आज आप पहले ही बड़ा लाभ कमा चुके हैं, फिर भी इस अर्थ फायर कोर के लिए मुझसे प्रतिस्पर्धा क्यों करें? यह और वह दो अलग अलग चीज़ें हैं, दूसरा पक्ष अपना सिर हिलाता रहा, यह कैसा रहेगा? अगर दोस्त एक कदम पीछे हटने को तैयार है तो मैं आपके नुकसान की भरपाई कर सकता हूँ। यदि मैं आपको इस अर्थ फायर कोर के बराबर कीमत की पेशकश करूँ तो कैसा रहेगा? देवेश ने दृढ़ता से सिर हिलाया और कहा, यदि आप एक कदम पीछे हटने को तैयार हैं तो मैं इसके बदले आपको मुआवजा दे सकता हूँ।
हे हे, युवक कुछ उदास होकर हंसा, उसके चेहरे पर असहायता का भाव उभर आया। आप दोनों इस तरह बहस करना मेरे व्यवसाय के लिए बुरा है, क्या आप कृपया पहले से ही तय कर सकते हैं कि इसे कौन खरीदने वाला है? विक्रेता भी थोड़ा शर्मिंदा हुआ और उसने स्थिति को आगे बढ़ाने की कोशिश की। एक मिनट रुकिए, मैं इस दोस्त को रास्ता देने के लिए फिर से मनाने की कोशिश करूँगा, युवक ने हल्के से कहा। लेकिन इससे पहले कि वह देवेश को मनाने के लिए अपना मुँह खोल पाता, किसी ने अचानक भीड़ के बीच से धक्का दिया और सभी पर तिरस्कार भरी नज़र डालने के बाद अपना हाथ बढ़ाया और पृथ्वी फायर कोर की ओर पकड़ लिया और अहंकार पूर्वक कहा, तुम दोनों के पास नहीं है, अब और लड़ने के लिए यह अर्थ फायर कोर अब इस यंग लॉर्ड का है। देवेश और युवक दोनों के चेहरे एक साथ बदल गए। इस अर्थ फायर कोर के लिए प्रतिस्पर्धा करने के लिए उन दोनों ने सबसे बड़ी मात्रा में ताकत का उपयोग किया था जिसे वह झेल सकता था। अगर कोई भी उनकी पकड़ में और ताकत जोड़ देता तो अर्थ फायर कोर तुरंत बर्बाद हो जाता। जैसे इससे पहले कि इस नवागंतुक का हाथ अर्थ फायर कोर तक पहुँचे, देवेश और युवक दोनों ने एक ही समय में कार्रवाई की, दोनों ने अपने मुक्त हाथ का उपयोग करके एक मुक्का मारा। नवागंतुक भी एक युवा व्यक्ति था, लेकिन उसने जो महँगे वस्त्र पहने हुए थे, उससे यह स्पष्ट था कि उसकी एक बेहतर पहचान और मज़बूत पृष्ठभूमि थी। पीछे की ओर गिराए जाने के बाद नया युवक क्रोधित हो गया और बुरी तरह मुस्कुराया, तुम दोनों ने मुझ पर हमला करने की हिम्मत की। आपकी हिम्मत छोटी नहीं है। क्या तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ? इस तैरते बादलों के शहर में कोई भी मुझसे लड़ने की हिम्मत नहीं कर सकता। मुझे इसकी परवाह नहीं है कि आप कौन हैं। अगर आपने फिर से अपना हाथ बढ़ाने की हिम्मत की तो मैं कसम खाता हूँ कि मैं इसे काट दूँगा। देवेश के साथ अर्थ फायर कोर के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे युवक ने अचानक क्रूरतापूर्वक कहा। देवेश के साथ अपने मुकाबले के संबंध में वह अभी भी शांत रह सकते थे क्योंकि वे दोनों अपनी अपनी ताकत और तरीकों पर भरोसा करते थे, लेकिन इस व्यक्ति के अचानक सामने आने और पीछे हटने से वह कुछ हद तक नाखुश हो गए। देवेश की भी आँखें चमक उठीं, उन्होंने कोई शब्द नहीं बोले लेकिन उनकी आभा खतरनाक हो गई। यह देख वहाँ जुटी लोगों की भीड़ अचानक उग्र हो गई। दो छोटे भाई, विक्रेता का चेहरा बहुत बदल गया जब उसने नवागंतुक की ओर देखा और फुसफुसाया, यह यंग मास्टर निकांग है, आप उसे नाराज़ नहीं कर सकते। क्या उसके पास किसी प्रकार का मज़बूत समर्थक है? देवेश ने बेरुखी से पूछा। उसने पहले ही देख लिया था कि जब उसके आसपास के कई लोग निकांग को आते देख रहे थे तो वे उस पर दया कर रहे थे। कई लोगों ने दूरी बनानी भी शुरू कर दी थी। इस निकांग की खेती उच्च नहीं थी, केवल अमर असेंशन सीमा छठे चरण तक पहुँच गई थी, डरने की कोई बात नहीं थी, इसलिए यह होना चाहिए कि उसके पीछे की शक्ति देखभाल करने लायक थी। विक्रेता का चेहरा कुछ हद तक व्याकुल हो गया क्योंकि उसने चुपचाप नी काम की ओर देखा और दूसरे पक्ष को आत्मसंतुष्ट रूप से देखा, ज़ाहिर तौर पर उसे रोकने का कोई इरादा नहीं था। यह देखकर विक्रेता को तुरंत एहसास हुआ कि नी काम चाहता था कि वह इन दो छोटे बच्चों को अपनी पहचान बताए जो स्वर्ग और पृथ्वी की विशालता को नहीं जानते थे, ताकि वे पीछे हटने और माफ़ी मांगने की पहल करें। विक्रेता ने एक लंबी सांस छोड़ी और समझाना शुरू किया, दो छोटे भाइयों को हाल ही में फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में आना चाहिए था, इसलिए यह आश्चर्य की बात नहीं है कि आप अनजान हैं।
फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में एक सिटी लॉर्ड और दो वाइस सिटी लॉर्ड्स हैं। ये सभी सेंट रियलम मास्टर हैं। वाइस सिटी लॉर्ड्स में से एक को झो लियांग कहा जाता है, जो मानव जाति का एक मास्टर है और उसकी नी चू फेंग नाम की एक पसंदीदा महिला थी, जो फर्स्ट ऑर्डर ट्रांसेंडेंट भी है। यह युवा मास्टर नी कांग नी चू फेंग का भतीजा है। मैं देख रहा हूँ, देवेश ने उसी समय अपने प्रतिद्वंद्वी की तरह सिर हिलाया। इसके पीछे नी कांग एक सेंट रियलम मास्टर था जो फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी का अधिपति भी था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वह बिना किसी डर के इन सभी लोगों के सामने इतना अहंकारपूर्ण कार्य करने में सक्षम था। अब जब उसकी पहचान उजागर हो गई थी, नी कांग ने तिरस्कारपूर्वक उपहास किया और कहा, क्या अब आप जानते हैं कि यह यंग लॉर्ड कौन है? चूँकि आप जानते हैं, अर्थ फायर कोर को सौंप दें। यदि आप इसे अभी नीचे रख देंगे तो मैं उदार हो जाऊँगा और आपको सुरक्षित रूप से जाने की अनुमति दूँगा। देवेश ने स्पष्ट रूप से पूछा, क्या फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में लड़ना मना नहीं है? विक्रेता के चेहरे पर कड़वाहट आ गई और उसने हकलाते हुए कहा, छोटे भाई मजाक कर रहे होंगे, यह जगह झगड़े की अनुमति नहीं देती है, यह सच है, लेकिन ऐसे नियम केवल ज्यादातर लोगों पर लागू होते हैं, अभी भी बहुत कम संख्या में लोग हैं जो इस नियम से बाहर हैं। जैसे ही वह बोला, उसने जानबूझकर या अनजाने में नी रोंग पर नजर डाली। यह नी कांग स्पष्ट रूप से बाद वाली श्रेणी का था। क्या आप जानते हैं कि अब आपकी स्थिति कितनी गंभीर है? देवेश जिस युवक से प्रतिस्पर्धा कर रहा था उसने अचानक कहा, यदि आप जानते हैं तो आपको इस अर्थ फायर कोर को जाने देना चाहिए, अन्यथा यदि आपने इस नी कांग का गुस्सा भड़काया तो मुझे डर है कि आप यहाँ से सुरक्षित रूप से नहीं निकल पाएंगे। तो पहले जाने क्यों नहीं देते? देवेश ने अपनी आंखें वापस उस सुंदर युवक की ओर घुमाई और मुस्कुराया। युवक ने उसे देखकर मुस्कुराते हुए कहा, क्यों तुम? मैं वास्तव में नहीं जानता कि क्या तुम मृत शब्द लिखना जानते हो। मुझे नहीं पता कि मैं पहले मरने वाला व्यक्ति होऊंगा या आप। देवेश पीछे नहीं हटे। फी यू की खूबसूरत आंखें चमक उठीं क्योंकि वह तेजी से विकसित हो रही स्थिति पर कड़ी नजर रख रही थी। अगर उसे कार्रवाई करने की आवश्यकता होती तो गुप्त रूप से अपनी सच्ची क्यूई को संघनित करती। जैसे ही दोनों युवाओं में बहस हुई, नी कांग की अभिव्यक्ति काफी बदसूरत हो गई। उसने पाया कि ये दोनों बच्चे उसकी पहचान और पृष्ठभूमि के बारे में जानने के बाद भी उससे बिल्कुल भी नहीं डरते थे और इसके बजाय उसे अनदेखा करते हुए अभी भी अर्थ फायर कोर के स्वामित्व पर लड़ रहे थे। इससे वह बहुत उदास हो गया। आगे बढ़ते हुए नी कांग ने दृढ़ता से घोषणा की, मुझे परवाह नहीं है कि तुम कहाँ से आते हो या तुम्हारी पृष्ठभूमि किस प्रकार की है, लेकिन इस तैरते बादलों के शहर में केवल मैं ही अंतिम निर्णय लेता हूँ। ऐसा कहते हुए वह एक बार फिर अर्थ फायर कोर की ओर बढ़ा। उसके हाथ में उसका ट्रू क्यूई संग्रह था। जाहिर तौर पर उसकी मानसिकता थी कि यह या तो उसका होगा या नष्ट हो जाएगा। देवेश को तुरंत गुस्सा आ गया और उसने हाथ बढ़ाकर मुक्का मारने में देर नहीं की। वहीं देवेश के सामने वाले युवक ने भी हमला बोल दिया। नीकांग अचानक अपनी जगह पर स्थिर हो गए, उनका चेहरा अविश्वास से भर गया। अगले ही पल में खून के एक बड़े छींटे के साथ नीकांग का हाथ उसकी कलाई से अलग हो गया और इससे पहले कि वह जमीन पर गिर पाता, वह खूनी कोहरे में बदल गया। एक दयनीय चीख के साथ नीकांग लड़खड़ाकर वापस आ गया। उसके नए घाव से खून फूट रहा था, जिससे एक शानदार लाल फव्वारा बना। दर्शक भी स्तब्ध होकर चिल्लाने लगे। उनमें से किसी ने भी ऐसा दृश्य देखने की कल्पना नहीं की थी।
हालाँकि देवेश के मुक्के में पर्याप्त मात्रा में बल था, फिर भी यह केवल नी कांग को पीछे धकेलने के लिए था। बाद की कलाई को काटने के लिए जिम्मेदार वह युवक था जिसके साथ देवेश प्रतिस्पर्धा कर रहा था। नी कांग की ट्रू क्यूई की सुरक्षा के बिना उसका कटा हुआ हाथ देवेश के हमले के प्रभाव में सीधे फट गया। विक्रेता का जबड़ा खुला रह गया क्योंकि उसके चेहरे पर घोर अविश्वास के भाव थे। तुम, तुमने मुझे चोट पहुँचाने की हिम्मत की। कमीनों, मैं तुम्हें मार डालूँगा। कुछ देर तक नीकांग को होश नहीं आया, लेकिन जैसे ही उसे होश आया, उसके स्टंप वाले हाथ को देखकर उसकी आँखों में तुरंत खून उतर आया और वह गुस्से में देवेश और उस युवक की ओर दौड़ पड़ा। देवेश उदासीन रहा और बस उसे उदासीनता से देखता रहा। उसके सामने वाला युवक एक कदम आगे बढ़ गया और बेरुखी से बोला, मैंने तुमसे कहा था, अगर तुमने दोबारा इसके लिए हाथ बढ़ाने की हिम्मत की तो मैं तुम्हारा हाथ काट दूँगा। नीकांग एक बार फिर से अचेत हो गए क्योंकि उन्हें महसूस हुआ कि एक ठंडक उनके चक्कर में पड़ गई है और उनके दिल में घुस गई है, उनकी आँखें हिल गईं। अगर तुमने एक और कदम उठाने की हिम्मत की तो मैं तुम्हें मार डालूँगा, यह धमकी युवक ने निकाल दी। नीकांग की अभिव्यक्ति विकृत हो गई क्योंकि उसने चिल्लाने से पहले अपने दिल में महसूस किए गए अपमान को सहन करने की पूरी कोशिश की, बस तुम रुको। इस खतरे को पीछे छोड़कर नीकांग अपने पीछे ताज़ा खून के निशान छोड़कर उड़ गया। देवेश की आँखें खतरनाक ढंग से चमकी, लेकिन उसने तुरंत अपने प्रतिद्वंद्वी पर नजर डालने से पहले खरपतवार काटने और जड़ें उखाड़ने के अपने विचार को दबा दिया। दृश्य इतना शांत था कि कोई सुई गिरने की आवाज भी सुन सकता था। सभी की निगाहें देवेश और युवक पर टिकी थीं। उनमें से कुछ के चेहरे पर दया के भाव थे, जबकि अन्य अपने दुर्भाग्य पर आनंद ले रहे थे, जबकि अन्य के चेहरे पर विचारमग्न भाव थे। वे सोच रहे थे कि इन दोनों के पास किस प्रकार का मजबूत समर्थन था जिसने उन्हें एक संत क्षेत्र के स्वामी से डरने की अनुमति नहीं दी। दो छोटे भाई, तुम हाँ, विक्रेता अवाक रह गया। वह बस कुछ जड़ी बूटियाँ बेचना चाहता था, लेकिन अब यह वास्तव में ऐसी गड़बड़ी में बदल गया था। इसके लिए क्षमा करें, मैं कुछ ज्यादा ही उत्तेजित हो गया था। युवक देवेश की ओर देखने से पहले मुस्कुराया, ऐसी मुसीबत खड़ी करके क्या तुम्हें डर नहीं लगता? आप स्पष्ट रूप से डरते नहीं हैं, तो मुझे क्यों डरना चाहिए? देवेश अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। दिलचस्प बात है, मुझे अचानक पता चला कि मैं तुम्हें काफी पसंद करता हूँ। देवेश का चेहरा काला पड़ गया, मुझे मर्दों में कोई दिलचस्पी नहीं है। युवक को तुरंत अपने शब्दों में अस्पष्टता का एहसास हुआ और उसने हड़बड़ाहट में अपने हाथ लहराए, आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मुझे बस यही लगता है कि आपका स्वभाव मेरी पसंद के अनुरूप है, अगर हम दोस्त बन जाएँ तो कैसा रहेगा? अच्छा, पहले मुझे यह अर्थ फायर कोर दो। वह युवक अपने दांत पीसने और कुछ देर चुप रहने से खुद को नहीं रोक सका और अंत में बोला, अगर हम ऐसे ही चलते रहे तो हम में से कोई भी कभी हार नहीं मानेगा। देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। सच कहूं तो उन्होंने यह भी देखा कि उनका और उनके प्रतिद्वंद्वी का व्यक्तित्व कुछ हद तक समान था। जब समान स्वभाव वाले लोगों के बीच कोई विवाद होता है तो मामलों को संभालने के उनके समान तरीकों के कारण उनके लिए चीजों को सुलझाना अक्सर मुश्किल होता है।
बेशक इससे वे एक दूसरे के साथ काफी सहजता से सहयोग करने में सक्षम हो गए, जैसे कि उन्होंने अभी अभी निकांग के साथ निपटा था। सच तो यह है कि अभी देवेश ही अकेला नहीं था जो घासफूस काटना और जड़ें उखाड़ना चाहता था, उस युवा के मन में भी ऐसे विचार कौंधते थे। क्या दोस्त एक कीमियागर है? युवक ने मुस्कुराते हुए पूछा। एन, बिल्कुल तुम्हारे जैसा। चूंकि हम दोनों कीमियागर हैं और यह विवाद एक जड़ी बूटी को लेकर है, तो क्या रहेगा कि हम संकेतों के आदान प्रदान से चीजों को सुलझा लें? युवक ने आंखें सिकोड़ लीं और प्रस्ताव रखा। अच्छा, देवेश ने हल्का सा सिर हिलाया, उसकी अभिव्यक्ति आत्मविश्वास से भरी थी। महान दूसरे पक्ष ने हंसते हुए बार बार सिर हिलाया, फिर हमारे पास एक सौदा है, जो कोई भी इस प्रतियोगिता को जीतता है, उसे अर्थ फायर कोर रखने को मिलता है। इससे पहले हम इस खूबसूरत लड़की को अपने पास रहने देंगे। इतना कहते हुए उसने फ़ी यू की ओर देखा। फ़ी यू मुस्कुराई और हल्की सी खिलखिलाकर बोली, नौजवान, तुम सच में बात करना जानते हो। सिर्फ तथ्य बता रहा हूं। फ़ी यू और भी अधिक मुस्कुराई। विक्रेता से अर्थ फायर कोर की कीमत के बारे में पूछने के बाद देवेश और युवक दोनों ने आवश्यक क्रिस्टल स्टोन्स का आधा हिस्सा सौंप दिया और फ़ी यू को देने से पहले अर्थ फायर कोर खरीद लिया, जिसने मुस्कुराते हुए कहा, लिटिल मार्शल नेफ्यू, हालांकि मार्शल आंटी आपकी मदद करना चाहती हैं, चूंकि आप पहले ही कौशल की प्रतियोगिता के साथ इसे निपटाने के लिए सहमत हो चुके हैं, मार्शल आंटी निष्पक्षता से कार्य करेंगी और इसे विजेता के सामने प्रस्तुत करेंगी। यदि आप हार जाते हैं तो मार्शल आंटी को दोष न दें, एक असली आदमी को अपनी बात रखनी चाहिए। एन देवेश ने सिर हिलाया, चलो पहले कोई शांत जगह ढूंढते हैं, लगता है यहाँ कुछ ज्यादा ही लोग हैं। युवक सहर्ष सहमत हो गया। उनके उदासीन रवैये को देखकर विक्रेता चिल्लाने से खुद को नहीं रोक सका, दो छोटे भाइयों, आपको जल्दी करना चाहिए और यंग मास्टर ने कांग को घायल करने के बाद फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी छोड़ देना चाहिए। अगर आप अभी नहीं जाते हैं तो मुझे आपसे डर लगता है, मैं कभी भी ऐसा नहीं कर पाऊंगा। उसका अभी पीछे हटना निश्चित रूप से सुदृढ़ीकरण ढूंढना था। यह कोई समस्या नहीं है, युवक ने देवेश की ओर मुड़ने से पहले हल्के से अपना सिर हिलाया, चलो आपके घर चलते हैं, जहां मैं रह रहा हूं वहां दूसरों का आना सुविधाजनक नहीं है। देवेश ने अपने कंधे उचकाए और सिर हिलाया, इससे पहले कि वह और फ़ी यू अपनी सराय की ओर वापस चले गए। उन तीनों के चले जाने के बाद ही विक्रेता ने अपना सिर हिलाया और आह भरी, दो पागल, आप किस बारे में इतने चिंतित हैं? उनके इतने निडर होकर अभिनय करने का मतलब यह होगा कि उनकी पृष्ठभूमि अविश्वसनीय है। शायद इस बार नीकांग उसके सिर पर हावी हो गया है। हे हे, विक्रेता का अल्केमिस्ट साथी धीरे से फुसफुसाया। जाहिरा तौर पर उनके मन में नीकांग के बारे में बहुत अच्छी धारणा नहीं थी और उन्हें उम्मीद थी कि ये दो युवा अजनबी उन्हें कठोर सबक सिखाएंगे। उनके शब्द आसपास की भीड़ के साथ भी काफी गूंज गए। उनमें से कई जो इस समय निष्क्रिय थे, उन्होंने इस अच्छे शो को जारी रखने की उम्मीद में तीन पागलों का अनुसरण करना चुना। वापस सराय में देवेश और फ़ी यू के कमरे के अंदर अंदर जाने के बाद युवक ने चारों ओर एक नजर डाली और फिर हल्का सा सिर हिलाया और अपना परिचय देते हुए देवेश की ओर हाथ बढ़ाया, दियाओ, मुझे इस दोस्त को कैसे बुलाना चाहिए? देवेश देवेश ने अपना असली नाम बताने में संकोच नहीं किया और फ़ी यू की ओर मुड़ने से पहले हाथ बढ़ाकर कहा, यह मेरी मार्शल आंटी फ़ी यू है।
क्या आप यहाँ हज़ार साल के दानव फूल के लिए आए थे? एन आप भी? वास्तव में, लेकिन मेरा उद्देश्य आपसे अलग है, इसलिए आपको इस बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि मैं आपसे हज़ार साल के दानव फूल का औषधीय सार छीनने की कोशिश कर रहा हूँ। हमारे लिए सहयोग करना भी संभव हो सकता है। सहयोग करें, देवेश की भौहें हल्की सी सिकुड़ गईं। सहयोग कैसे करें? आइए अभी इसका ज़िक्र न करें, समय आने पर हम हमेशा इसके बारे में बात कर सकते हैं। बस शायद आप आरोही स्वर्ग चट्टान तक उतनी आसानी से नहीं पहुँच पाएँगे जितना आप सोचते हैं। दियाओ हल्के से मुस्कुराए, आइए पहले मामले से निपटें। हमें यह कैसे करना चाहिए? देवेश पालथी मारकर बैठ गया और उसने अपनी अगरबत्ती निकाल ली। यह अगरबत्ती उसे काली किताब के तीसरे पन्ने से प्राप्त इनाम था। जब भी देवेश कीमिया का प्रदर्शन करता था तो वह आमतौर पर इस गोली भट्टी का उपयोग करता था। जब उसने अगरबत्ती देखी तो डी याओ की आँखें चमकने से नहीं रह सकीं। दोस्त एक वास्तविक गुरु है, इतनी छोटी गोली भट्टी का उपयोग करने में सक्षम होना काफी दुर्लभ है। कीमियागर जब गोलियों को परिष्कृत करते हैं तो उन्हें कीमिया प्रक्रिया में सहायता करने के लिए अपनी गोली भट्टियों के अंदर विभिन्न प्रकार की आत्मा सारणियों को चित्रित करने की आवश्यकता होती है। गोली भट्टी जितनी बड़ी होगी, स्पिरिट एरे को चित्रित करना उतना ही आसान होगा और स्पिरिट एरे उतना ही कम सटीक होगा। इसके विपरीत एक कुशल कीमियागर को आवश्यक स्पिरिट एरेज को चित्रित करने के लिए एक बड़ी गोली भट्टी का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं थी। कुछ हद तक एक कीमियागर द्वारा उपयोग की जाने वाली गोली भट्टी जितनी छोटी होती है, कीमियागर का कौशल उतना ही बेहतर होता है। जैसे ही उन्होंने यह टिप्पणी की, डी याओ ने अपनी खुद की गोली भट्टी भी निकाल ली। उसकी गोली भट्टी उत्तम थी, उसकी पूरी सतह पर ड्रैगन और फीनिक्स की नक्काशी थी। यह एक उच्च गुणवत्ता वाली वस्तु थी जो स्पष्ट रूप से एक आर्टिफैक्ट रिफाइनिंग ग्रैंडमास्टर के हाथों से उत्पन्न हुई थी। इसका आकार भी लगभग उतना ही था जितना देवेश इस्तेमाल करता था। इसकी तुलना में देवेश की गोली भट्टी थोड़ी विचित्र लग रही थी, लेकिन किसी भी तरह की दृष्टि वाला कोई भी व्यक्ति बता सकता था कि उसकी अगरबत्ती एक उच्च श्रेणी की वस्तु थी। दियाओ ने देवेश के अगरबत्ती को ईर्ष्या की दृष्टि से देखा। उनकी गोली भट्टी उन्हें उनके मालिक ने दी थी और यह वास्तव में एक विश्व प्रसिद्ध गोली भट्टी थी। इसका उपयोग दियाओ के कीमिया मास्टर द्वारा किया गया था जब वह छोटा था। दियाओ ने सोचा था कि दुनिया में उसकी भट्टी से बेहतर कोई गोली भट्टी नहीं है, लेकिन अब उसने वास्तव में एक भट्टी की खोज कर ली है। आइए एक दौर की कीमिया तकनीक प्रतियोगिता आयोजित करें। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन सी गोली परिष्कृत करते हैं, हम केवल गोली के ग्रेड और गुणवत्ता के साथ साथ इसे परिष्कृत करने में लगने वाले समय को देखते हैं। दियाओ ने खुद को तैयार किया और प्रतियोगिता के नियम बनाए। सहमत देवेश ने संक्षेप में सिर हिलाया। तो चलिए शुरू करते हैं। दियाओ ने अपनी गर्दन चटकाई और अगले ही पल ध्यान केंद्रित हो गया। जल्दी से अपने यूनिवर्स बैग से कई जड़ी बूटियाँ निकाली। उसी समय देवेश के हाथ भी चलने लगे। उन्होंने ब्लैक बुक स्पेस से एक के बाद एक दुर्लभ जड़ी बूटियाँ खींची, जिनमें से प्रत्येक की उम्र और प्रभावकारिता उच्चतम मानक तक पहुँच गई। कमरे के अंदर एक अदृश्य आभा सघन हो गई जब दोनों युवा एकाग्रता की ऊंचाई पर पहुँच गए। जब उन्होंने अपनी सामग्रियों को व्यवस्थित किया और अपनी सच्ची क्यूई प्रसारित करना शुरू कर दिया, अपनी गोली भट्टियों को गर्म करना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्होंने अपनी चुनी हुई आत्मा सारणियों को चित्रित किया।
फ़ी यू की खूबसूरत आँखें चमकने से खुद को नहीं रोक सकीं। जब वह उनकी हरकतों को घूर रही थी तो उन्होंने सदमे में अपना मुँह ढक लिया क्योंकि उनके चेहरे पर प्रशंसा के स्पष्ट संकेत दिखाई दे रहे थे। उसने तुरंत पाया कि उसके सामने दो युवकों की हरकतें आश्चर्यजनक रूप से सुसंगत थीं और जिस गति से उन्होंने अपनी स्पिरिट एरे को उकेरा, वह अनिवार्य रूप से बराबर थी। इस दुनिया में उसी उम्र का कोई व्यक्ति था जो वास्तव में कीमिया में अपने छोटे मार्शल भतीजे के साथ समान रूप से प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम था। यह डियाओ वास्तव में कौन था? फ़ी यू हैरान रह गई और जल्द ही उनके प्रदर्शन को देखने में तल्लीन हो गई, यहाँ तक कि उसने अपनी साँसें भी बंद कर ली ताकि वह उनकी एकाग्रता में खलल न डाले। केवल दस सांसों के बाद दोनों गोली भट्टियों के अंदर आत्मा सारणी पूरी तरह से तैयार हो गई थी और दो युवा कीमियागरों ने एक साथ अपनी सच्ची क्यूई को आगे बढ़ाते हुए अपनी चुनी हुई जड़ी बूटियों में से एक को उठाया। देवेश की ट्रू क्यूई में एक मज़बूत और शुद्ध यांग विशेषता थी जो सूरज की तरह झुलसा देने वाली थी, जबकि डियाओ की ट्रू क्यूई कैंग यान के समान एक जलती हुई लौ वाली विशेषता थी। ये दोनों कीमिया के लिए बिल्कुल उपयुक्त थे। जोड़ी की ट्रू क्यूई के प्रभाव में जड़ी बूटियाँ तेज़ी से घुल गईं और औषधीय तरल पदार्थ तेज़ी से उत्पन्न हुए, विभिन्न अशुद्धियाँ जल गईं और दृश्यमान दर के रूप में वाष्पित हो गईं। औषधीय तरल वसंत की बारिश की बूंदों की तरह दो युवकों की घूमती हुई ट्रू क्यूज के अंदर हवा में नाचने लगा और हर घुमाव के साथ शुद्धता और घनत्व में वृद्धि हुई। दोनों युवकों के हाथ लहराए और संघनित औषधीय तरल सीधे उनकी संबंधित गोली भट्टियों में गिर गया। उसी क्षण उनमें से प्रत्येक ने एक दूसरी जड़ी बूटी ली और यह प्रक्रिया दोहराई जाने लगी। जब फ़ी यू ने इन दोनों को एकटक देखा तो उसकी आँखें तेज रोशनी से चमक उठीं। उसने पाया कि उसके सामने इन दो युवकों के दिल अब पूरी तरह से कीमिया में डूबे हुए थे। उनमें से कोई भी अपने आसपास की दुनिया पर प्रतिक्रिया नहीं दे रहा था या यहाँ तक कि उसके बारे में भी नहीं जानता था। ऐसा समर्पित ध्यान वास्तव में उल्लेखनीय था। जो पुरुष पूरी तरह से गंभीर होते थे, उनके बारे में हमेशा एक अनोखी और विशिष्ट सोच होती थी। यह देखकर फ़ी यू की भौह थोड़ी सिकुड़ गई क्योंकि उसे अचानक यह समझ में आ गया कि ये दोनों युवा निश्चित रूप से भविष्य में महान व्यक्ति बनेंगे और ऐसी ऊंचाई तक पहुँचेंगे जिसे अन्य लोग केवल विस्मय से देख सकते हैं। धीरे धीरे समय बीतता गया और कमरा धीरे धीरे मनमोहक गोली की खुशबू से भर गया। दो युवकों की ट्रू क्यूई ने शोधन के अंतिम चरण की तैयारी में उस क्षण अपनी अपनी गोली भट्टियों को कसकर लपेट लिया। अचानक दियाओ के चेहरे पर खुशी के भाव थे और उसके होठों पर मुस्कान आ गई। आगे बढ़कर उसने अपनी गोली भट्टी खोली और एक गोल सुनहरी गोली उड़कर बाहर आई और तुरंत पकड़ ली गई। गोली की गुणवत्ता और ग्रेड का निरीक्षण करते हुए दियाओ ने संतुष्टि के साथ सिर हिलाया। हालाँकि वह खुद को दौड़ा रहा था और काफ़ी घबराया हुआ था, फिर भी वह अपने सभी कीमिया कौशल को पूरी तरह से प्रदर्शित करने में कामयाब रहा। पास ही में देवेश भी अपने अंतिम पड़ाव पर पहुँचता नज़र आ रहा था। फ़ी यू नर्वस होने से खुद को नहीं रोक सकी। देवेश शोधन गति के मामले में पिछड़ गया था, इसलिए यदि वह गुणवत्ता के मामले में इस दियाओ से आगे नहीं निकल सका तो वह हार जाएगा। इन दो युवा कीमियागरों के बीच कीमिया प्रतियोगिता चरम पर पहुँच रही थी, जिससे फ़ी यू लगभग बेदम महसूस कर रही थी।
जैसे ही डियाओ ने अपनी गोली को सफलतापूर्वक परिष्कृत किया, देवेश ने भी अपनी गोली भट्टी को अपने हाथ से थपथपाया और एक भूरे रंग की गोली उड़ गई जिसे देवेश ने तुरंत पकड़ लिया। प्रभावशाली डियाओ ने ईमानदारी से प्रशंसा की। देवेश की गोली भट्टी से आने वाली सुगंध से वह बता सकता था कि देवेश द्वारा परिष्कृत की गई गोली निस्संदेह स्पिरिट ग्रेड की थी। जहां तक यह विशिष्ट रैंक की बात है, उचित निर्णय लेने के लिए उसे इसे देखना होगा। हालांकि सबसे अविश्वसनीय बात यह थी कि देवेश की गति उसकी गति से कम नहीं थी। डियाओ जिस गति से कीमिया कर सकता था, उसके संबंध में उसने अपने मास्टर की उच्च आवश्यकताओं तक पहुंचने के लिए बहुत प्रयास किए थे। जिस क्षण से उन्हें अपने आसपास की दुनिया के बारे में जागरूकता प्राप्त हुई, डियाओ ने अपने गुरु का अनुसरण किया और पहाड़ों और मैदानों को पार करते हुए अल्केमिक तरीके का अध्ययन किया। हर दिन वह अपने गुरु की शिक्षाओं को ध्यान से सुनता था और व्यावहारिक मार्गदर्शन प्राप्त करता था। अंततः अपनी उपलब्धि के वर्तमान स्तर तक पहुंचने में लगभग दो दशक लग गए। तो सवाल यह था कि जिस युवक से वह अभी मिला था, उसका मालिक कौन था? ऐसे प्रतिभाशाली शिष्य का पालन पोषण करने में कौन सक्षम था? डियाओ को अब सचमुच देवेश में दिलचस्पी हो गई थी। उसकी आंखों में जिज्ञासा तो थी ही, साथ ही हार न मानने का दृढ़ निश्चय भी था। जब रिफाइनिंग गति की बात आती है तो आप जीत गए हैं। मैं प्रसन्न हूं। देवेश की अभिव्यक्ति हल्की थी। इस छोटे से नुकसान के कारण उनमें जरा भी भावनात्मक उतार चढ़ाव नहीं दिख रहा था। आइए फिर हमारी गोलियों की गुणवत्ता और ग्रेड की तुलना करें। दियाओ मुस्कुराए और अपना हाथ खोला। देवेश को वह गोली दी जिसे उन्होंने अभी अभी परिष्कृत किया था और आत्मविश्वास से घोषणा की, स्पिरिट ग्रेड टॉप रैंक। क्या संयोग है, मैंने स्पिरिट ग्रेड टॉप रैंक गोली भी परिष्कृत की है, देवेश ने हाथ खोलते हुए कहा। यह सुनकर फी यू ने हल्की आह भरी। उन दोनों ने गोली की समान गुणवत्ता और ग्रेड को परिष्कृत किया था, लेकिन डियाओ ने ऐसा करने के लिए थोड़ा कम समय का उपयोग किया था। इस प्रतियोगिता का परिणाम स्पष्ट था। हाँ हाँ हाँ, मैं जीत गया, डियाओ खुशी से हंसे। जरूरी नहीं, देवेश ने धीरे से सिर हिलाया। क्या आप हमारे सौदे से मुकरना चाहते हैं? डियाओ की अभिव्यक्ति अचानक उदास हो गई और उसने देवेश को ठंडी आंखों से देखा। उसकी ट्रू क्यूई में सुधार के कुछ लक्षण दिखाई दे रहे थे। बिल्कुल नहीं, आप खुद ही देख लीजिए। देवेश ने भी उस गोली को फेंकने से पहले हल्के से अपना सिर हिलाया जिसे उसने अभी अभी रिफाइन किया था। डियाओ ने उसे पकड़ लिया और संदेह से उसकी ओर अपनी आंखें घुमाईं, लेकिन अगले ही पल उसकी आंखें बाहर निकल आईं और उसने चौंक कर कहा, पिल वेंस। देवेश द्वारा अभी अभी परिष्कृत की गई गोली की गोल सतह के ऊपर असंख्य छोटी छोटी रेखाएं थीं। ये रेखाएं मनुष्य के शरीर के भीतर शिरोबिंदु से मिलती जुलती थीं और उनके अंदर एक शक्तिशाली औषधीय प्रभाव प्रवाहित होता था। ध्यान से सुनने पर यह लगभग वैसा ही था जैसे डी याओ इन पिल नसों के माध्यम से आने वाली औषधीय शक्ति को सुन सकता है। इस गोली की औषधीय प्रभावकारिता को निस्संदेह देवेश द्वारा चरम तक परिष्कृत किया गया था। यह कैसे हो सकता है? डी याओ को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ क्योंकि वह इस गोली को एकटक देख रहा था। दूसरी ओर देवेश को कोई जल्दी नहीं थी और वह चुपचाप इंतजार करता रहा। फी यू का चेहरा भी ऊपर उठ गया और उसने अपनी पिछली घबराहट को दूर कर दिया और उसकी जगह एक उज्ज्वल मुस्कान ले ली।
थोड़ी देर के बाद दियाओ ने एक गहरी सांस ली और देवेश की ओर जटिल नजर डालने से पहले अपने आधे गिरे हुए शरीर को सीधा किया। तुम सचमुच बहुत भयंकर हो। भले ही पिल वेंस को जन्म देने वाली यह गोली देवेश की किस्मत के कारण थी, वे वास्तव में इसका मतलब यह था कि बाद की कीमिया तकनीक निर्विवाद रूप से गहरी थी। यदि देवेश ने गोली की औषधीय प्रभावकारिता को उसकी पूरी सीमा तक परिष्कृत नहीं किया होता, भले ही बड़ी किस्मत के साथ पिल वेंस का निर्माण असंभव होता। एक बार जब एक गोली पिल वेंस बन जाती है तो इसका मूल्य कई गुना बढ़ जाता है। यही कारण है कि अत्यधिक कुशल कीमियागर गोलियों को परिष्कृत करते समय पिल वेंस के जन्म का प्रयास करते थे, क्योंकि यदि वे सफल होते तो उपयोग की जाने वाली सामग्रियों की प्रभावशीलता कई गुना बढ़ जाती। यहाँ तक कि डी याओ के मास्टर भी अपनी इच्छानुसार पिल वेंस को जन्म देने वाली गोलियों को परिष्कृत नहीं कर सके, केवल जब वह उत्तम स्थिति में होता था तो ऐसा करना कभी कभी संभव होता था। पिल वेंस वाली गोलियों को किसानों द्वारा हमेशा खजाना माना जाता था और अक्सर सबसे गंभीर परिस्थितियों में उनके जीवन को बचाने में सक्षम थे। उन्हें ट्रंप कार्ड के समान स्तर पर रखा गया था। मैं हार गया, डी याओ ने एक गहरी सांस ली, अपने दिल में अनिच्छा को शांत किया और एक बार फिर अपनी सामान्य धूप वाली मुस्कान दिखाई, थोड़ी सी भी शिकायत के बिना शांति से अपनी हार स्वीकार की। देवेश ने उसे देखकर बस मुस्कुरा दिया। फी यू ने अंतिम घोषणा की, चूंकि इस छोटे भाई ने हार मान ली है, यह अर्थ फायर कोर अब छोटे मार्शल भतीजे और मेरा है। अच्छा, चूंकि मैं जुआ खेलने को तैयार हूं इसलिए मैं हारने को भी तैयार हूं, यह आपका है, दियाओ ने हल्के से सिर हिलाया। फी यू ने अर्थ फायर कोर देवेश को सौंप दिया और देवेश ने तुरंत इसे अपने ब्लैक बुक स्पेस में भर दिया। मित्र, क्या मैं यह पूछने का साहस कर सकता हूं कि तुम्हारा गुरु कौन है? दियाओ ने आशा भरी मुस्कान के साथ पूछा। मैं नहीं कह सकता, देवेश ने सिर हिलाया। यह वास्तव में सत्य था कि वह इस विषय पर कुछ नहीं कह सकता था। मैं समझता हूं, अप्रत्याशित रूप से दियाओ ने पूछताछ जारी नहीं रखी, बल्कि आसानी से सिर हिलाते हुए कहा, ये शक्तिशाली स्वामी आमतौर पर अपनी पहचान उजागर करने के लिए तैयार नहीं होते हैं। देवेश ने डियाओ को ध्यान से देखा क्योंकि उसे अचानक एहसास हुआ कि इस युवा को किसी शक्तिशाली गुरु ने सिखाया होगा। यह अत्यधिक संभावना थी कि उसके पीछे का मास्टर एक कीमिया ग्रैंडमास्टर था जो पूरे क्षेत्र में प्रसिद्ध था। मेरा एक अभिमानपूर्ण अनुरोध है, क्या मित्र सहमत होने को तैयार होगा? दियाओ ने देवेश को ईमानदारी से देखा। कौन सा अनुरोध? क्या मैं यह गोली अपने साथ ले जा सकता हूँ? स्वतंत्र महसूस करें, देवेश मंदमंद मुस्कुराया। पिल वेंस के साथ स्पिरिट ग्रेड टॉप रैंक गोली काफी महंगी थी, लेकिन फिर भी यह अर्थ फायर कोर से थोड़ी कमतर थी। इसके अलावा यह डी याओ देवेश के व्यक्तित्व के साथ बिल्कुल फिट बैठता है और उसके खिलाफ खुली प्रतिस्पर्धा के बाद उसने स्वाभाविक रूप से ऐसे छोटे लाभ और नुकसान की परवाह नहीं की। बहुत धन्यवाद, डियाओ बहुत खुश हुआ और उसने तुरंत गोली दूर रख दी। मार्शल आंटी, क्या आप चाय डालने में मेरी मदद कर सकती हैं?
मैं भाई दी के साथ थोड़ी और बात करना चाहता हूँ, देवेश ने फ़ी यू से पूछा। दो लोगों का इस तरह मिलना दुर्लभ था, इसलिए देवेश का इरादा भी डियाओ से दोस्ती करने का था। देवेश के बहुत कम पुरुष मित्र थे, जिनसे वह खुलकर बात कर पाता था, जबकि वास्तव में उसकी करीबी महिला मित्रों की संख्या काफ़ी थी। जब उसने यह सोचा तो देवेश थोड़ा शर्मिंदा हुए बिना नहीं रह सका। मुझे डर है कि तुम अभी शांति से चाय नहीं पी पाओगी, फ़ी यू ने कोई हलचल नहीं की, उसके सुंदर चेहरे पर अचानक एक ठंडी अभिव्यक्ति आ गई। देवेश ने एक बार पलकें झपकाईं और तुरंत समझ गया कि जिस मुसीबत की उसे उम्मीद थी, वह आ गई है। जिस सराय में वह फ़िलहाल रह रहा था, उसके बाहर लोगों का एक समूह तेज़ी से आ रहा था। उन्हें अभी आना बाकी था, लेकिन उनके जानलेवा इरादे को पहले से ही महसूस किया जा सकता था। वह वास्तव में गया और सुदृढ़ीकरण पाया, दियाओ ने बस अपना सिर हिलाया। बच्चे, मुझे नहीं पता कि तुम किस पर भरोसा कर रहे हो, लेकिन चूँकि यह गड़बड़ी तुमने खुद ही की है, इसलिए दूसरों से यह उम्मीद मत करो कि वे तुम्हारी मदद करेंगे। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी के वाइस सिटी लॉर्ड्स में से एक, मैं भी ऐसे चरित्र को अपमानित करने का जोखिम नहीं उठा सकता, फ़ी यू ने मुस्कुराते हुए कहा। चिंता मत करो, मैंने तुम्हें इस मामले में लाने की योजना नहीं बनाई थी, दी याओ ने कहा, खिड़की की ओर चलते हुए और बाहर देखते हुए, लेकिन स्थिति को देखने के बाद उन्होंने प्रशंसा में बस सीटी बजाई, वहाँ निश्चित रूप से बहुत सारे लोग हैं। उसने मुड़कर देवेश को पुकारा, भाई यांग, मुझे आशा है कि हमें किसी और दिन फिर से बातचीत करने का मौका मिलेगा। इन आपको आरोही स्वर्ग चट्टान पर जाना चाहिए और हज़ार साल के दानव फूल के औषधीय तरल को गाढ़ा करना चाहिए, इससे आपको बहुत लाभ होगा। मैं आपके साथ काम करने के लिए उत्सुक हूँ। देवेश के हाव भाव बदल गए और वह पूछने ही वाला था कि डी याओ का मतलब क्या है, लेकिन इससे पहले कि वह अपना मुँह खोल पाता, सामने वाला पक्ष पहले ही खिड़की से छलांग लगा चुका था। यह छोटा बच्चा फ़ी यू आलस्य से खिड़की के सामने झुक गई और असहाय होकर अपना सिर हिलाते हुए नीचे की स्थिति को देखने लगी। देवेश ने भौहें सिकोड़ते हुए कहा, ऐसा लगता है कि वह कुछ ऐसे रहस्य जानता है जो दूसरों को नहीं पता है। उसके जाने से पहले डी याओ के आखिरी शब्दों ने उसका ध्यान खींचा था। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी की यह यात्रा मुख्य रूप से हज़ारों साल के दानव फूल के औषधीय तरल के लिए थी, जो ट्रांसेंडेंट रियलम मास्टर्स को सेंट रियलम तक पहुँचने में काफ़ी मदद कर सकती थी। लेकिन डी याओ के अर्थ को सुनने, बस औषधीय तरल को संघनित करने से भी लाभ होगा देवेश के लिए। लेकिन यह तो बस संघनित होने वाला औषधीय तरल था, इससे उसे कोई लाभ कैसे हो सकता था? देवेश को समझ ही नहीं आया। खिड़की पर खड़े होकर देवेश ने बाहर देखा, सराय के नीचे की सड़क अब पूरी तरह से लोगों से भरी हुई थी। इनमें से अधिकतर लोग ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट से आए थे। यह जानते हुए कि यहाँ एक अच्छा शो होगा, वे मनोरंजन देखने की तैयारी में अच्छी सीटें लेने के लिए जल्दी आ गए थे। फिर भी अन्य लोगों को इस घटना की खबर मिल गई थी और वे जल्दी से वहाँ पहुँच गए थे। बाकी लोग एक खूबसूरत अधेड़ उम्र की महिला द्वारा लाए गए कृषक थे। यह सुंदरता एक भयंकर आभा बिखेर रही थी, उसका सुंदर चेहरा क्रोध से टेढ़ा हो गया था और वह खतरनाक ढंग से अपने दांत पीस रही थी। इस खूबसूरत महिला के बगल में एक हाथ वाली निकांग थी। वह बेहद नफरत से डियाओ को घूरते हुए चुपचाप अपनी स्टंप बाह को रगड़ रहा था। अरे, इस आदमी में कुछ हिम्मत है, न केवल वह भागा नहीं, बल्कि अपनी पहल पर सामने भी आया। दियाओ को अपने आप बाहर कूदते देख भीड़ में कई लोग आश्चर्यचकित हो गए।
जैसा कि मैंने कहा, इस छोटे भाई की पृष्ठभूमि बहुत मजबूत होनी चाहिए ताकि वह उस कुतिया नी चू फेंग से न डरे। किसे परवाह है कि उसकी पृष्ठभूमि कितनी मजबूत है? मजबूत ड्रैगन स्थानीय सांपों का विरोध नहीं करते, यह फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी है, और मुझे अब भी लगता है कि यह बच्चा भाग्यशाली से अधिक दुर्भाग्यशाली है। इस छोटे बच्चे में वास्तव में विवेक की भावना नहीं है, जो वास्तव में नी कांग को उकसा रहा है। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में हर कोई जानता है कि नी कांग को उस कुतिया से प्यार है, केवल एक विदेशी प्रतिभा ही इतनी बेईमानी से काम करने की हिम्मत कर सकती है। अपने भतीजे का एक हाथ खोने के बाद नीचू फेंग संभवतः चीजों को ऐसे कैसे जाने दे सकती है। भीड़ के बीच लगातार चर्चा हो रही थी क्योंकि हर कोई निकांग और नीचू फेंग के बीच संबंधों के बारे में बात कर रहा था। हालांकि ये आवाजें अधेड़ उम्र की सुंदरता के कानों से नहीं बच पाईं और केवल उसके जानलेवा इरादे को जगाया क्योंकि उसने दर्शकों के चारों ओर ठंडी नजरें घुमाईं। मुसीबत में पड़ने के डर से सभी लोग जल्दी से चुप हो गए। क्या वह तुम ही थे जिसने मेरे भतीजे का हाथ पकड़ा था? नीचू फेंग ने डियाओ को देखा और ठंडे स्वर में पूछा। एन डियाओ ने लापरवाही से सिर हिलाया। आप ऐसा क्यों करेंगे? नीचू फेंग ने अपने दांत जोर से पीसते हुए पूछा। मैंने उसे चेतावनी दी, उसने नहीं सुना, इसलिए मैंने कार्रवाई की। डियाओ ने अपने कंधे उचकाए और फुसफुसाया, जो कोई भी मेरी जड़ी बूटियों को नष्ट करने की हिम्मत करता है वह मेरा दुश्मन है। मैं अपने दुश्मनों पर कोई दया नहीं दिखाता। तुम्हारा साहस छोटा नहीं है, नीचू फेंग ने उपहास किया। एक तुच्छ जड़ी बूटी, क्या इसकी तुलना मेरे भतीजे के हाथ से की जा सकती है? दियाओ की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई। तुम्हारा भतीजा क्या चीज है? क्या उसका जीवन उस जड़ी बूटी से तुलना कर सकता है जो मैं चाहता हूं? आंटी, उससे फालतू बातें मत करो, मुझे मार डालने दो, निकांग ने गुर्राया। नीचू फेंग ने डियाओ को गहराई से देखा और ठंडे स्वर में पूछा, आप में से दो लोग थे जिन्होंने मेरे भतीजे पर हमला करने की हिम्मत की। उस दूसरे लड़के को बाहर बुलाओ, मैं तुम दोनों को एक साथ सड़क पर भेज दूंगा। एक असली आदमी अपने कार्यों की जिम्मेदारी लेता है, यह मामला केवल मेरा है, डियाओ ने धीरे से अपना सिर हिलाया। अच्छा, नीचू फेंग ने एक गहरी सांस ली, उसकी पूरी समृद्ध चोटियां ऊपर नीचे हो रही थीं और वह गुस्से में बोली, तुम कैसे मरना चाहती हो? मुझे बताओ और मैं इसे तुम्हारे अंतिम अनुरोध के रूप में स्वीकार कर सकता हूं। मैं जान से हाथ नहीं धोना चाहता हूं, डी याओ मुस्कुराया, घबराहट का जरा भी लक्षण नहीं दिखाया। यह अब आप तय नहीं कर सकते। नीचू फेंग ने धीरे से अपना जेड हाथ उठाया और एक हरे रंग की ट्रू क्यूई को अपनी हथेली में ले लिया। एक पल में एक सड़ी हुई गंध हवा में भर गई, जिससे जिसने भी इसे सूंघा उसे उल्टी करने की इच्छा होने लगी। नीचू फेंग फर्स्ट ऑर्डर ट्रांसेंडेंट थीं और यद्यपि संपूर्ण टोंग जुआन क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए खेती का यह स्तर बहुत मजबूत नहीं था, फिर भी उन्हें ट्रांसेंडेंट्स की श्रेणी में गिना जा सकता था। दियाओ देवेश की तरह अभी भी एक peak immortal ascension boundary cultivator था, इसलिए उनकी ताकत के बीच का अंतर अभी भी काफी बड़ा था।
जिस क्षण नी चू फेंग ने अपनी सच्ची क्यूई को संक्षेप में प्रस्तुत करना शुरू किया, दियाओ का चेहरा गरिमापूर्ण हो गया। इस महिला के हमले का इंतजार न करते हुए दियाओ ने तुरंत अपना हाथ उठाया और नीचू फेंग पर कुछ फेंक दिया। जैसे ही नीचू फेंग ने आगे बढ़कर इस वस्तु को आसानी से पकड़ लिया, उसकी आंखें चमक उठीं। यह देखकर उसका खूबसूरत चेहरा अचानक बदल गया कि यह क्या था। गोल्डन ड्रैगन टोकन नी कांग ने भी आश्चर्य से पुकारा। कोई आश्चर्य नहीं कि उसने इतना पागलपन करने की हिम्मत की। यह पता चला कि इस छोटे लड़के के पास फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी का गोल्डन ड्रैगन टोकन है। फ़ी यू को अचानक समझ आया। उसकी खूबसूरत आंखें नी चू फेंग के हाथ में टोकन को घूर रही थीं, उसके लाल होंठ हल्के से चमक रहे थे। देवेश मुस्कुराए, उनकी पृष्ठभूमि वास्तव में छोटी नहीं है। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी का गोल्डन ड्रैगन टोकन रखने वाले किसी भी व्यक्ति को सिटी लॉर्ड्स मिशन का वीआईपी माना जाता था। हालांकि देवेश को नहीं पता था कि डियाओ और फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी के सिटी लॉर्ड आपस में जुड़े हुए हैं, फिर भी उसने इस डेमन रेस के सेंट रियलम मास्टर एओगु के अत्याचारी तरीकों के बारे में सुना था। गोल्डन ड्रैगन टोकन को पहचानने के बाद नीचू फेंग का जानलेवा इरादा और गति फूटे हुए गुब्बारे की तरह हवा हो गई। उसकी खूबसूरत आंखें डियाओ की ओर सदमे में घूर रही थीं और उसने पूछा, आपको गोल्डन ड्रैगन टोकन कहाँ से मिला? वह कुछ हद तक सशंकित थी कि इतने युवा व्यक्ति का एओगु के साथ कोई रिश्ता कैसे हो सकता है। हालांकि डियाओ ने बस अपने कंधे उचकाए, वरिष्ठ एओगु ने इसे मुझे दिया था, अगर आपको मुझ पर विश्वास नहीं है तो आप खुद उनसे पूछ सकते हैं। मैं वास्तव में पूछूंगा। नीचू फेंग की अभिव्यक्ति कुछ अनिश्चित हो गई। उसने आदेश देने से पहले पास के एक कृषक को इशारा किया, जाओ और झोलियांग वाइस सिटी लॉर्ड से इस बारे में पूछो। हाँ, उस आदमी ने तेजी से उड़ने से पहले दृढ़तापूर्वक उत्तर दिया। दृश्य अचानक रुक गया और दर्शक फिर से आपस में कानाफूसी करने लगे। उनमें से कई लोगों को अपना आश्चर्य छिपाना मुश्किल हो रहा था। नीचू फेंग ने डियाओ को देखा। उसकी आंखों में एक जटिल रोशनी चमक रही थी। इस लड़के द्वारा अचानक गोल्डन ड्रैगन टोकन निकालने से उसके लिए चीजें वास्तव में कुछ हद तक कठिन हो गई थीं। आंटी, आपको उसे मारने में मेरी मदद करनी होगी। नी कांग ने अपनी आवाज धीमी कर ली और डियाओ की ओर नफरत से देखा। रुकना, उसके पास गोल्डन ड्रैगन टोकन है। नीचू फेंग ने धीरे से अपना सिर हिलाया और भौहें चढ़ा लीं। इसके बारे में क्या? नी कांग ने अपने होंठ इतनी जोर से काटे कि खून बहने लगा और वह सांस लेते हुए बुदबुदाया, चूंकि उसके पास गोल्डन ड्रैगन टोकन है, मुझे अपना हाथ खोने का अपमान सहना होगा। चाहे कुछ भी हो, मैं चाहता हूं कि वह आज ही मर जाए। नीचू फेंग ने अपना मुंह खोला और एक बार फिर अपने भतीजे को समझाने की कोशिश करने वाली थी, लेकिन जब उसने नी कांग का दर्द और व्यथित चेहरा देखा तो उसका दिल गुस्से से भरने में मदद नहीं कर सका। शैशवावस्था से परिपक्वता तक नी कांग उसकी देखरेख में बड़ी हुई थी और उसे कभी भी थोड़ी सी भी शिकायत का सामना नहीं करना पड़ा। इस फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में जैसे ही यंग मास्टर नी कांग का नाम बताया गया, कोई भी और हर कोई विनम्रता से झुक जाएगा और उसकी चापलूसी करेगा। उसे एक बार भी ऐसी स्थिति का सामना नहीं करना पड़ा जहां वह जो चाहता था उसे प्राप्त नहीं कर सका। परंतु आज उसका एक हाथ कटकर नष्ट हो गया था। क्या आप सचमुच चाहते हैं कि वह मर जाए? नीचू फेंग की खूबसूरत आंखों में धीरे धीरे एक खतरनाक रोशनी दिखाई देने लगी। उसे मरना ही होगा, वरना मेरी नफरत कभी शांत नहीं होगी। अच्छा, तो आंटी आपकी मदद करेंगी। नीचू फेंग की अभिव्यक्ति ठंडी हो गई क्योंकि उसने तुरंत अपना मन बना लिया।
इस लड़के को मारने के लिए उसे झो लियांग के आने से पहले सब कुछ खत्म करना होगा, अन्यथा उसके लिए कार्रवाई करना असंभव होगा। जहां तक इस बात का सवाल है कि इस लड़के की असली पहचान क्या थी और एओगु के मरने के बाद उसका उसके साथ किस तरह का रिश्ता था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जब तक झो लियांग ने एओगु के गुस्से को शांत करने के लिए कुछ शब्द कहे, वह स्थिति को पर्याप्त रूप से शांत कर सकता था। आखिरकार यह युवक एओगु का महज एक मेहमान था। ऐसे व्यक्ति के लिए, विशेषकर उसकी मृत्यु के बाद, क्या एओगु झो लियांग के साथ संघर्ष करने का जोखिम उठाएगा? अपने दिल में ऐसा सोचते हुए नीचू फेंग ने अब संकोच नहीं किया। हरी ट्रू क्यूई एक बार फिर उसके कोमल शरीर से निकली और इससे पहले कि कोई प्रतिक्रिया दे पाता, एक वाइपर में बदल गई और डी याओ की ओर गोली चलाने लगी। डी याओ का चेहरा अचानक बदल गया। गर्म ट्रू क्यूई तेजी से उसके शरीर से बाहर निकल रही थी, जिससे उसके चारों ओर हवा में आग लग गई और एक तीन परत अवरोध बन गया। हरे सांप ने अपने दांत खोले और डी याओ की ओर बढ़ने से पहले आग की इस नाकाबंदी को आसानी से तोड़ दिया। इस सांप के मुंह से एक सड़ी हुई आभा निकली, जिसने डियाओ की ज्वाला विशेषता ट्रू क्यूई को तुरंत नष्ट कर दिया। पलक झपकते ही डियाओ के सभी ट्रू क्यूई बचाव टूट गए और सांप उसके सामने आ गया। डियाओ की पुतलियां सिकुड़ गईं और उसका शरीर कांपने लगा और बमुश्किल इस घातक प्रहार से बच पाया। इससे पहले कि वह अपनी सांसें संभाल पाता, उसके पैरों के नीचे की जमीन से कई सारे हरे सांप निकल आए और चारों तरफ से हमला करते हुए उसे कसकर घेर लिया। दियाओ की घबराई हुई नजर अचानक शांत हो गई और उसने एक अत्यंत गहन आंदोलन कौशल को सक्रिय कर दिया, जिससे वह एक भूत की तरह गायब हो गया और कई बाद की छवियों को पीछे छोड़ते हुए एक बार फिर इस हमले से बच गया। दर्शकों ने विस्मयादिबोधक की एक श्रृंखला का उच्चारण किया। उनमें से किसी ने भी यह अनुमान नहीं लगाया था कि यह युवक अभी भी नी चू फेंग के हमले के तहत सुरक्षित रह सकता है। इससे पहले कि हर कोई अपने सदमे से उबर पाता, सराय की तीसरी मंजिल से ट्रू क्यूई का एक पृथ्वी हिलाने वाला विस्फोट हुआ, जिससे नग्न आंखों को दिखाई देने वाली तरंगों की एक श्रृंखला सामने आई। ऐसा प्रतीत होता था कि इन तरंगों में किसी प्रकार की अत्यंत रहस्यमय शक्ति थी और जैसे ही उन्होंने गहरे हरे सांप से संपर्क किया, सांप स्थिर हो गया और धीरे धीरे दब गया। अगले ही पल एक चमकदार रोशनी सबसे तेज चाकू के ब्लेड की तरह दस वार में विभाजित हो गई और ऊपर आकाश से नीचे गिर गई। जैसे कि सूर्य और चंद्रमा में विस्फोट हो गया हो, प्रकाश की एक शानदार चमक निकली जिसने आसपास के सभी लोगों को अंधा कर दिया और सड़ा हुआ हरा ट्रूक्यूई सांप बिना कोई निशान छोड़े बाहर निकल गया। जब सभी की दृष्टि ठीक हो गई तो उन्होंने पाया कि डी याओ के सामने अब एक और युवक खड़ा था, वही जो पहले ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट में अर्थ फायर कोर के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहा था। भाई यांग। डी याओ ने देवेश की पीठ की ओर देखा। उसके मुंह का कोना थोड़ा हिल रहा था, उसके चेहरे पर थोड़ा अनिच्छुक भाव दिखाई दे रहा था। एक क्षण पहले हुए शक्ति विस्फोट ने उसे यह एहसास करा दिया कि देवेश की युद्ध शक्ति कितनी बेतुकी है। दियाओ ने मूल रूप से सोचा था कि उनके जैसे एक कीमियागर के रूप में देवेश के लिए प्रभावशाली लड़ाई की ताकत रखना असंभव था, लेकिन अब यह स्पष्ट था कि दूसरे पक्ष की युद्ध क्षमता वास्तव में उसकी तुलना में कहीं अधिक थी। कीमिया के मामले में हीन और ताकत के मामले में कमजोर, यह अपरिहार्य था कि डी याओ कुछ हद तक व्यथित महसूस करता था।
देवेश ने भी खुद को थोड़ा असहाय महसूस करते हुए भौहें सिकोड़ लीं। यदि संभव हो तो वह इस मुसीबत में शामिल होने से बचना चाहता था, लेकिन जिस तरह से नीचू फेंग और निकांग व्यवहार कर रहे थे, भले ही वह नहीं आया, उसे पता था कि वे देरसबेर उसकी तलाश में आएँगे। यह कहा जा सकता है कि जिस क्षण उसने अर्थ फायर कोर के लिए निकांग के साथ प्रतिस्पर्धा की थी, इस शिकायत को केवल बल द्वारा ही हल किया जा सकता था। यह जानते हुए कि सोरिंग हेवन सेक्ट के चार रक्षक फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी के सेंट रियलम मास्टर के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकते, देवेश केवल डियाओ पर अपनी उम्मीदें रख सकते थे। यह बच्चा हमेशा रहस्यमय व्यवहार करता था, इसलिए उसके पास निश्चित रूप से भरोसा करने के लिए किसी प्रकार की पृष्ठभूमि थी। उम्मीद है यह इस समस्या को हल करने के लिए पर्याप्त होगी। इसे समझते हुए देवेश ने निर्णायक कार्रवाई की। फ़ी यू भी फड़फड़ाते हुए खिड़की से नीचे उतरी और दोनों बच्चों के सामने चेहरे पर निराशा भरी मुस्कान के साथ खड़ी हो गई और अपने भींचे हुए दांतों से बुदबुदाती हुई बोली, छोटी बच्ची, तुम सच में जानते हो कि मुसीबत कैसे खड़ी की जाती है? दियाओ ने जवाब में बस अपने होंठ सिकोड़ लिए, वह मुझे नहीं मार सकती। ओह, इतनी छोटी लेकिन पहले से ही इतनी साहसी जीभ रखने के बावजूद आपका स्वभाव वास्तव में मेरे कमीने मार्शल भतीजे जैसा है, फ़ी यू मुस्कुराई। आंटी, वे दोनों उसके साथी हैं। देवेश को देखने के बाद निकांग ने घूरकर देखा और तुरंत देवेश और फ़ी यू की ओर इशारा किया। देवेश की अभिव्यक्ति उदासीन थी। सच में ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट में उसने निकांग को केवल कुछ कदम उठाने के लिए मजबूर किया था और वास्तव में उसे कभी घायल नहीं किया था। हालाँकि इसका प्रतिशोध लेने की चाह रखने वाले दूसरे पक्ष ने उसे काफी असहाय महसूस कराया। निश्चिंत रहें, चाची आपको बदला लेने में मदद करेंगी। नीचू फेंग का सुंदर चेहरा ठंडा हो गया जब उसने अपना हाथ लहराया और चिल्लाया, उन सभी को मार डालो। इस एक आदेश के साथ जिन कृषकों को वह अपने साथ लाई थी, उन सभी ने अपनी सच्ची क्यूई को धक्का दिया और फ़ी यू और अन्य लोगों की ओर दौड़ पड़े। फ़ी यू की मुस्कान थोड़ी सी भी फीकी नहीं पड़ी, तब भी जब दर्जन भर किसान उसकी ओर बढ़े, जरा सी भी चिंता नहीं दिखाई। अगले ही पल उसके शरीर से एक हल्की सी ताकत निकली और पलक झपकते ही पूरा इलाका घने कोहरे से भर गया। यह धुंध तेजी से हजारों पानी की बूंदों में बदल गई और फ़ी यू के उत्कृष्ट नियंत्रण के तहत सभी दिशाओं में शॉर्ट आउट हो गई, जिससे उसके सभी संभावित हमलावर रुक गए। थर्ड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट नीचू फेंग का सुंदर चेहरा एक बार फिर बदल गया। जब फ़ी यू ने अभी हमला किया, नीचू फेंग को उनके बीच ताकत में भारी अंतर का एहसास हुआ और तुरंत समझ गया कि आज नी कांग को अपना बदला लेने में मदद करना उसके लिए संभव नहीं होगा। वह जिन लोगों को लेकर आई थी, उनमें सबसे शक्तिशाली एक सेकेंड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट था, जबकि दो अन्य फर्स्ट ऑर्डर ट्रांसेंडेंट थे, बाकी सिर्फ अमर असेंशन कल्टीवेटर थे। ऐसी शक्ति निश्चित रूप से तीसरे क्रम के स्वामी को चुनौती देने के लिए पर्याप्त नहीं थी। उसकी अभिव्यक्ति लगातार धुंधली होती जा रही थी। नीचू फेंग के क्रोध ने उसे लगभग पागल कर दिया था। इतने सालों तक फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में किसी ने भी उसकी अवज्ञा करने की हिम्मत नहीं की थी, क्योंकि उसे झो लियांग की शरण मिली थी। यहां तक कि थर्ड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट मास्टर्स भी उसके साथ विनम्रता से पेश आते थे।
लेकिन अब स्थिति पूरी तरह से उसके नियंत्रण से बाहर हो गई थी। बाहरी लोगों के इस घृणित समूह में अपने स्वामी के सामने मूर्ख की तरह व्यवहार करने की पर्याप्त हिम्मत थी। वे वास्तव में मरने के लिए अधीर होंगे। शिउक सिउक सिउ। पानी की बूंदें असामान्य गति से आगे बढ़ी और उन सभी किसानों को पीछे धकेल दिया, जिन्होंने अभी अभी हमला किया था। उनमें से अधिकांश दर्द से कराहते हुए ज़मीन पर गिर गए। केवल तीन ट्रांसेंडेंट अपेक्षाकृत सुरक्षित रूप से उभरने में कामयाब रहे। यह सब इसलिए था क्योंकि फ़ी यू का उन्हें मारने का कोई इरादा नहीं था। आखिरकार, यह किसी और का क्षेत्र था। इन लोगों को सबक देना ताकि वे पीछे हट जाएँ, अभी के लिए पर्याप्त था। फ़ी यू के तरीकों को देखने के बाद तीन ट्रांसेंडेंट जो अभी अभी बच निकले थे, उन्होंने डर और डर के साथ इस खूबसूरत महिला की ओर घूरते हुए बदसूरत भाव धारण किए। अभी भी खेलना चाहते हैं, फ़ी यू ने चिढ़ाते हुए हल्के से मुस्कुराते हुए कहा, यहाँ बड़ी बहन अगली बार इतनी कोमल नहीं हो सकती। चाची नी कांग ने व्यथित स्वर में पुकारा। नीचू फेंग की अभिव्यक्ति में उतार चढ़ाव आ रहा था और वह इस बात को लेकर अनिश्चित थी कि उसे यहाँ से कैसे आगे बढ़ना चाहिए, तभी अचानक गुस्से में चिल्लाने की आवाज़ आई, आप सभी लोग तुरंत रुक जाएँ। उसी समय यह आवाज़ सबके कानों तक पहुँची, एक अविश्वसनीय दबाव आसमान से गिरते विशाल पर्वत की भांति उतरा, जिससे सबकी साँसें थम गईं। इसके तुरंत बाद दूर से एक आकृति दिखाई दी और तेज़ी से पास आकर जल्द ही चौक के ठीक बीच में आ गिरी। नीचू फेंग की खूबसूरत आँखें चमक उठीं और उसने तुरंत मुस्कुराहट बिखेरी जैसे कि उसने अभी अभी अपने उद्धारकर्ता को देखा हो और जल्दी से चिल्लाकर बोली, झो लियांग। झो लियांग ने तुरंत अपनी नज़रें फेर लीं और डियाओ पर ध्यान केंद्रित किया जो फ़ी यू और देवेश के पीछे खड़ा था और तेज़ी से उनकी ओर बढ़ रहा था। उसकी अभिव्यक्ति काफ़ी निराशाजनक थी। फे यू और देवेश की आँखें सिकुड़ गईं। ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई खतरनाक सांप उन्हें घूर रहा हो, यहाँ तक कि उन्हें निगलना भी मुश्किल हो रहा था। नीचू फेंग अतुलनीय रूप से उत्साहित थी क्योंकि उसे लगा कि झो लियांग व्यक्तिगत रूप से उसके लिए अपनी शिकायतें दूर करने जा रहा है। नी कांग के सिर को धीरे से थपथपाते हुए उसने चुपचाप उसे संकेत दिया कि अब सब कुछ ठीक है। जब नी कांग ने अपनी आँखें चौड़ी की और घूरने लगा तो उसके चेहरे पर एक भयावह मुस्कान थी। वह देखना चाहता था कि उसे उकसाने वाले ये मूर्ख कैसे मरेंगे। झो लियांग नी चू फेंग को बहुत पसंद करते थे। जब भी यह सुंदरी उससे कोई अनुरोध करती, वह हमेशा उसे पूरा करता, इसलिए स्वाभाविक रूप से इस बार भी कुछ अलग नहीं होगा। नीकांग आत्मविश्वास से भरपूर था और इन कमीनों के दुर्भाग्य का आनंद लेते हुए गंभीर रूप से मुस्कुरा रहा था। झो लियांग की कड़ी नज़र और त्वरित दृष्टिकोण के तहत देवेश को ऐसा महसूस हुआ जैसे वह दूसरे पक्ष की गति से दब गया था। उसकी रीढ़ की हड्डी में ठंडी ठंडक दौड़ रही थी, वह बिल्कुल भी हिलने में असमर्थ था। एक संत क्षेत्र गुरु उसकी वर्तमान साधना से दो महान क्षेत्र ऊपर। यदि झो लियांग वास्तव में उसे मारना चाहता तो देवेश विरोध नहीं कर पाता और यहाँ तक कि फ़ी यू भी इस आपदा से बच नहीं पाता। दियाओ, जो अभी भी देवेश के पीछे खड़ा था, उस पल धीरे से फुसफुसाया, जिससे देवेश और फ़ी यू दोनों चौंक गए। झो लियांग ने देवेश और फ़ी यू को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया, सीधे डियाओ के पास गए और जल्दी से पूछा, क्या यंग मास्टर डाई घायल हो गए हैं?
उसकी आवाज का स्वर चिंता और तात्कालिकता से भरा था और यहाँ तक कि कुछ हल्की घबराहट और भय भी था, ऐसा झोलियांग को लग रहा था। वह जिस चीज के बारे में सबसे अधिक चिंतित था वह यह था कि क्या डी याओ को पिछली लड़ाई में कोई नुकसान हुआ था। दर्शक स्तब्ध रह गए। नीचू फेंग की मुस्कान उसके चेहरे पर कठोर हो गई और निकांग अपना जबड़ा झुकाकर स्तब्ध होकर देखने के अलावा कुछ नहीं कर सका। नहीं, मैं ठीक हूँ, डी याओ ने लापरवाही से अपना सिर हिलाया। यह अच्छा है, झो लियांग ने राहत की सांस ली। उसका चेहरा आखिरकार शांत हो गया क्योंकि उसकी भौंह पर झुर्रियां कम हो गईं। अगले ही पल धीरे से सांत्वना देते हुए कहा, युवा मास्टर डाई डर गया होगा। यह झो लियांग लापरवाह था और उम्मीद करता है कि यंग मास्टर डी अपराध नहीं करेगा। डी याओ बस हल्के से मुस्कुराए और हाथ हिलाकर कहा, यह ठीक है। झो लियांग इसके बाद देवेश और फ़ी यू की ओर मुड़े और धीरे से सिर हिलाते हुए पूछा, क्या वे यंग मास्टर डी के दोस्त हैं? एन डी याओ ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, नए दोस्त। देवेश की ओर सिर हिलाते ही झो लियांग की नजर तुरंत दोस्ताना हो गई। एन अच्छा, बहुत अच्छा। चूंकि आप यंग मास्टर डाई के मित्र हैं, यह आपको मेरे फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी का एक सम्मानित अतिथि बनाता है। आप निश्चिंत रहें कि मैं आपको इस गड़बड़ी के लिए स्पष्टीकरण दूंगा। इतना कहने के बाद झो लियांग का चेहरा ठंडा हो गया और नीचू फेंग की ओर चलते हुए उसकी आभा ठंडी हो गई। नीचू फेंग अभी भी अपने शुरुआती सदमे से उबर रही थी। उसकी आंखें कुछ धुंधली थीं क्योंकि उसके सामने का दृश्य वास्तव में उसकी स्वीकार करने की क्षमता से परे था। हालांकि डियाओ ने पहले उसे एओगु का गोल्डन ड्रैगन टोकन दिखाया था, लेकिन इसका मतलब केवल यह होना चाहिए था कि वह एओगु का मेहमान था। फिर झो लियांग उसके प्रति इतना विनम्र क्यों था, यहां तक कि उसकी चापलूसी करने तक भी गया था? क्या इस युवक के पीछे कुछ ऐसी ताकत थी जिसने झो लियांग को भी भयभीत कर दिया था? जब वह अंततः खुद को संभालने में सफल हुई तो झो लियांग पहले से ही उसके सामने खड़ा था। अंकल झो। झो लियांग के गुस्से को महसूस करते हुए निकांग पीला पड़ गया और पुकारते ही उसके घुटने कांपने लगे। पा! एक जोरदार तमाचा गूंजा और निकांग उड़ गया। जमीन पर गिरने से पहले वह हवा में कई बार घूमा और तुरंत बेहोश हो गया। झो लियांग, तुम क्या कर रहे हो? नीचू फेंग की खूबसूरत आंखों ने धीरे धीरे अपनी स्पष्टता बहाल कर ली और निकांग को उसके चेहरे पर थप्पड़ पड़ते देख वह चिल्ला पड़ी। पा! एक और करारा थप्पड़ पड़ा और नीचू फेंग के सुंदर चेहरे पर एक स्पष्ट हाथ का निशान दिखाई दिया, क्योंकि उसके होठों से खून की धार निकल रही थी। सदमे में अपने गाल को अपने हाथ से ढकते हुए नीचू फेंग डर से कांपने लगी और उस आदमी को घूरने लगी जो हमेशा उससे प्यार करता था और उसका पक्ष लेता था। अचानक उसे ऐसा महसूस हुआ कि यह व्यक्ति पूरी तरह से अजनबी हो गया है। झो लियांग के चेहरे पर ठंडक ने उसे ऐसा महसूस कराया जैसे उसे बर्फ के घर में गिरा दिया गया हो, क्योंकि उसके दिल में खून जम गया था। नीच रांड, क्या तुझे कुछ अंदाजा है कि तूने क्या किया है? झो लियांग ने ठंडे स्वर में पूछा। नीचू फेंग स्तब्ध थी और केवल अपना सिर हिला सकती थी। अज्ञानी औरत। झो लियांग की आंखें तेज हो गईं और वह ठंडे स्वर में चिल्लाया, कितने सालों में तुमने और तुम्हारे कमीने भतीजे ने फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में हर तरह की बुराई करने के लिए मेरे नाम का इस्तेमाल किया है और मैंने तुम्हें आश्रय देते समय हमेशा एक आंख खोली और दूसरी बंद की है, लेकिन आज मैं बेकार खड़ा नहीं रह सकता। क्यों? नीचू फेंग चिल्लाया।
आपने किसी ऐसे व्यक्ति को नाराज किया है जिसे बिल्कुल नाराज नहीं होना चाहिए। झो लियांग ने ठंडे और उदासीन भाव से उत्तर दिया, छोड़ो, अपने कमीने भतीजे को अपने साथ ले जाओ और जाओ। अब से आपको फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में प्रवेश करने से हमेशा के लिए प्रतिबंधित कर दिया जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ दोबारा देखूँगा तो आप परिणाम जानते हैं। इन शब्दों को सुनकर नीचू फेंग के खूबसूरत चेहरे का रंग उड़ गया। वह पूरी तरह से सदमे में थी कि झोलियांग उससे ऐसे हृदयहीन शब्द बोलेगा। तुम मेरी दृष्टि से क्यों नहीं हटे? यह देखकर कि वह हिल नहीं रही थी, झो लियांग एक बार फिर गुस्से से दहाड़ा। झो लियांग के बढ़ते जानलेवा इरादे को महसूस करते हुए नीचू फेंग का कोमल शरीर कांप उठा क्योंकि उसे एहसास हुआ कि वह मजाक नहीं कर रहा था। अब केवल यह समझ आ रहा है कि डी याओ के पीछे कितनी गहरी शक्ति रही होगी। नीचू फेंग को यकीन था कि झो लियांग उसके साथ इतना क्रूर व्यवहार नहीं करेगा, भले ही उसने एओगु के परिवार के किसी व्यक्ति को नाराज किया हो। उसके इतने संवेदनहीन व्यवहार ने अब नीचू फेंग को यह देखने पर मजबूर कर दिया कि डी याओ की पृष्ठभूमि कितनी भयावह थी। स्वाभाविक रूप से यह कोई विशालकाय चीज होगी जिसके प्रति झो लियांग को भी आदर और सम्मान दिखाना पड़ा होगा। यह समझने पर नीचू फेंग अचानक रोने लगी और विनती की, झो लियांग, कृपया इतने ठंडे दिल मत बनो, मुझे पता है कि मैं गलत था, मैं ईमानदारी से इस युवक से माफी मांगूंगी और उसे फिर कभी नहीं भड़काने की कसम खाऊंगी। नीचू फेंग सिर्फ फर्स्ट ऑर्डर ट्रांसेंडेंट थे। दूसरे शब्दों में उसकी ताकत नगण्य थी और उसे केवल अपनी सुंदरता का लाभ उठाना था। झो लियांग के प्यार और सुरक्षा को प्राप्त करने में सक्षम होने के कारण उसे फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में स्वतंत्र रूप से रहने की अनुमति मिली, लेकिन एक बार जब उसने इसे खो दिया तो अपनी कमजोर खेती के साथ वह खुद का समर्थन करने में सक्षम नहीं होगी। पिछले कुछ वर्षों में उसने फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में बहुत से लोगों को नाराज किया है। एक बार जब उसने झो लियांग की शरण खो दी तो वह इस बारे में बहुत स्पष्ट थी कि उसका क्या इंतजार होगा। इसलिए जनता के सामने नीचू फेंग जमीन पर गिर गए, झो लियांग की जांघ पकड़ ली और भीख मांगी। हालांकि दर्शकों को न केवल यह महसूस हुआ कि यह खूबसूरत महिला दयनीय थी, बल्कि उनमें से अधिकांश ने प्रसन्न मुद्राएं दिखाईं। इस महिला के बुरे कर्म पूरे फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में प्रसिद्ध थे और उसकी अलोकप्रियता इतनी अधिक थी जितनी हो सकती थी। झो लियांग का चेहरा हर चीज के दौरान उदासीन रहा और बस उसे उदासीनता से देखता रहा। नीचू फेंग धीरे धीरे निराश हो गई, यह जानते हुए कि उसका पूर्व प्रेमी अपना मन नहीं बदलेगा। एक पल के बाद वह शांत हो गई। अपने गंदे बालों को अपने कान के पीछे ब्रश करते हुए वह धीरे से उठी और बोली, झो लियांग, तुम मुझे दूर कर रहे हो, मैं इसके बारे में आगे कोई शिकायत नहीं करूंगा, लेकिन हमारे बीच कई वर्षों के प्यार को ध्यान में रखते हुए मैं आपसे एक आखिरी बात पूछना चाहता हूँ। मुझे आशा है कि आप मुझसे इसका वादा कर सकते हैं। यदि आप ऐसा करते हैं तो मैं अभी चला जाऊंगा। इस महिला के खूबसूरत चेहरे को घूरते हुए झो लियांग के हाव भाव थोड़े बदल गए। उसे उसके साथ बिताए समय की याद आ गई और फिर उसने हल्की सांस लेते हुए कहा, कहो, अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं तुम्हारी आखिरी इच्छा पूरी करूंगा। नीचू फेंग बेबसी से मुस्कुराए और शांत स्वर में पूछा, कल रात मैंने आपको यह कहते हुए सुना कि एक बहुत शक्तिशाली कीमियागर सिटी लॉर्ड्स हवेली में आया था। क्या आप उससे मेरे भतीजे के कटे हुए हाथ को ठीक करने के लिए एक गोली बनाने में मदद करने के लिए कह सकते हैं?
चूँकि आप भी कहते हैं कि वह इतना शक्तिशाली है, निश्चित रूप से उसमें ऐसी गोली को परिष्कृत करने की क्षमता थी, है ना? एन, वह कर सकता है, झो लियांग ने सिर हिलाया। फिर नीचू फेंग खुशी से मुस्कुराए। लेकिन मैं आपका अनुरोध पूरा नहीं कर सकता। क्यों नीचू फेंग थोड़ा उन्मादित हो गए? पति और पत्नी के रूप में एक दिन, शालीनता के सौ दिन, क्या आप वास्तव में इतने निर्दयी हैं कि मुझे इस छोटे से उपकार से भी वंचित कर रहे हैं? ऐसा नहीं है कि मैं बहुत संवेदनाहीन हूँ, बात यह है कि आप बहुत मूर्ख हैं। झोलियांग ने झुककर नीचू फेंग के कान में फुसफुसाया, जिस युवक को आपने नाराज किया है, वह उस कीमिया ग्रैंडमास्टर का एकमात्र शिष्य है। वह कीमिया ग्रैंडमास्टर वह अस्तित्व है, जिसे एओगु, जिनजियो और मैं उकसाने की हिम्मत नहीं करते। नीचू फेंग की आँखें झटके से घूम गईं। छोड़ो, झो लियांग ने अपना हाथ लहराया। मुझे आशा है कि अब से तुम इतने अंधे नहीं होगे। नीचू फेंग के चेहरे पर दुख और आक्रोश भर गया क्योंकि उसने अपने होंठ काटे तो उनमें से इतना कठोर खून बहने लगा। तुरंत झुककर और नीकांग को, जो अभी भी बेहोश थी, ज़मीन से उठाया। उसने झोलियांग और डियाओ की ओर नफरत से भरी नज़र डाली और फिर तुरंत अपने आंदोलन कौशल का उपयोग करके भीड़ में गायब हो गई। भीड़ में कई लोग ऐसे थे जिनके चेहरे पर ठंडे और भयावह भाव थे। नीचू फेंग के कदम उठाने के बाद इनमें से कई साजिश रचने वाले व्यक्तियों ने उसका अनुसरण किया। हर शिकायत का उचित प्रतिशोध लिया जाना था और इन लोगों के लिए इस जहरीली महिला के साथ अपना हिसाब किताब चुकाने का समय आ गया था। झो लियांग ने यह सब देखा लेकिन इसे रोका नहीं। देवेश धीरे से फुसफुसाया, वह औरत मर गई है। उसे बस वही मिल रहा है जिसकी वह हकदार थी, फ़ी यू ने तिरस्कारपूर्वक कहा। वह इस प्रकार की महिला से घृणा करती थी जो केवल सत्ता वाले लोगों की चापलूसी करना जानती थी, फिर भी उसमें किसी भी प्रकार की आत्मजागरूकता का अभाव था। झो लियांग ने आकर देवेश और फ़ी यू की ओर दयालुता से देखा, चूँकि आप दोनों यंग मास्टर डाई के दोस्त हैं तो कुछ दिनों के लिए सिटी लॉर्ड्स मेंशन में क्यों नहीं आते? हज़ार साल के दानव फूल के खिलने में अभी भी कुछ समय होना चाहिए। दियाओ ने भी देवेश को कुछ हद तक उम्मीद भरी नज़र से देखा, उसे उम्मीद थी कि वह सिटी लॉर्ड्स मेंशन में भी आ सकता है। लेकिन देवेश ने बस अपना सिर हिला दिया, मेरे कुछ मार्शल अंकल हैं जो इस समय बाहर कुछ काम कर रहे हैं, हमें उनके वापस आने का इंतजार करना होगा, इसलिए मुझे डर है कि मुझे आपके दयालु प्रस्ताव को अस्वीकार करना होगा। चूँकि यह मामला है, यह बूढ़ा मास्टर जोर नहीं देगा। यदि आपके पास समय है तो सिटी लॉर्ड्स मेंशन देखने जरूर आएँ, झो लियांग दियाओ की ओर मुड़ने से पहले मुस्कुराए। यंग मास्टर दी, आइए पहले वापस आएँ। दियाओ ने आह भरते हुए जवाब दिया, देवेश को सिर हिलाया और झो लियांग के साथ चला गया। एकत्रित भीड़ के चारों ओर सन्नाटा था। बहुत से लोग जो शो देखने आए थे, वे अभी भी जो कुछ उन्होंने देखा था उससे उबर नहीं पाए हैं। उनके चेहरे पर अभी भी सदमे और अविश्वास के भाव झलक रहे थे। एक अज्ञात युवक के लिए झो लियांग ने न केवल अपनी प्यारी मालकिन को पीटा, बल्कि उसे फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी से बाहर निकाल दिया। यह क्रूरता का प्रतीक था। इसके अलावा सिर्फ इसलिए कि उनका उस युवक से कुछ रिश्ता था, देवेश और फी यू को झो लियांग से एक गर्मजोशी भरा और विनम्र निमंत्रण मिला। वास्तव में इस युवक की पृष्ठभूमि क्या थी जिसके लिए इस तरह के व्यवहार की आवश्यकता पड़ी? कुछ देर बाद भीड़ धीरे धीरे छंट गई। कुछ साहसी लोग देवेश से डी याओ की पृष्ठभूमि के बारे में जानना चाहते थे, लेकिन देवेश और फी यू ने उन्हें मौका नहीं दिया और जल्दी से खुद को सराय के अंदर छिपा लिया।
सच में वे भी थोड़े सदमे में थे। यह जानने के बावजूद कि डी याओ के पास किसी प्रकार की मजबूत पृष्ठभूमि होनी चाहिए, देवेश ने फिर भी पाया कि उसने दूसरे की उत्पत्ति को बहुत कम आंका है। जब उन्होंने और फी यू ने कुछ देर तक इस पर विचार किया तो उन्हें कुछ भी उचित नहीं सूझा, इसलिए उन्होंने मामले को छोड़ दिया। सिटी लॉर्ड्स हवेली में लौटने के बाद डी याओ तुरंत अपने मालिक से मिलने गए। एक शांत कमरे में डी याओ के गुरु चुपचाप ध्यान कर रहे थे, इसलिए जब डी याओ अंदर आए तो वह चुपचाप खड़े रहे और इंतजार करते रहे। काफी देर तक इंतजार करने के बाद बूढ़े ने धीरे से अपनी आंखें खोली। मास्टर, मैं फिर हार गया, डी याओ ने हल्के से आह भरी। फिर से खोया, यह सुनकर बूढ़े को बहुत आश्चर्य हुआ। इन मास्टर, इस गोली पर एक नजर डालें, डी याओ ने श्रद्धापूर्वक वह गोली सौंप दी जिसे देवेश ने कुछ समय पहले अपनी प्रतियोगिता में परिष्कृत किया था। बूढ़े आदमी ने इसे ले लिया और उसकी आंखें तुरंत चमक उठीं। पिलवेंस। इसका निरीक्षण करने के लिए अपनी दिव्य भावना को जारी करते हुए बूढ़े व्यक्ति का रूप धीरे धीरे बदल जाता है और काफी देर बाद ही उसने गोली वापस डियाओ को दी और पूछा, क्या यह गोली आपके प्रतिद्वंद्वी द्वारा परिष्कृत की गई थी? ए, यह किस तरह का व्यक्ति था? वह लगभग मेरी ही उम्र का है, डियाओ ने तुरंत देवेश की शक्ल के बारे में बताया। बूढ़ा व्यक्ति अपनी दाढ़ी को सहलाते हुए चुपचाप सुनता रहा और एक क्षण बाद बोला, यह युवक एक गंभीर राक्षस है। मास्टर जी ऐसा क्यों कहते हैं? उनकी कीमिया तकनीक थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी है, ऐसा लगता है जैसे उन्हें कभी सख्ती से सिखाया ही नहीं गया। कहने का तात्पर्य यह है कि आपके विपरीत उसे कभी भी किसी मास्टर से औपचारिक निर्देश नहीं मिला है। क्या डियाओ सदमे में चिल्लाया। अभी तक ऐसी उत्कृष्ट कीमिया तकनीक का स्वामी न होने पर यदि देवेश भी उनके जैसा ही होता और उसे दस वर्षों से अधिक का सावधानीपूर्वक मार्गदर्शन प्राप्त होता तो वह किस स्तर तक पहुंचता? अगर मेरा अनुमान सही है तो उसे कुछ प्राचीन पुस्तकों और एक अत्यधिक कुशल पूर्ववर्ती द्वारा छोड़े गए हस्तलिखित नोट्स के माध्यम से स्वयं सिखाया जाना चाहिए, बूढ़े व्यक्ति ने अनुमान लगाया। उसका अनुमान सच्चाई के बेहद करीब था। शिक्षक, मैं अचानक बहुत उदास महसूस करता हूँ, डी याओ ने निराशा से आह भरी। हो हो, इसकी कोई जरूरत नहीं है, बूढ़ा धीरे से मुस्कुराया। इस दुनिया में हमेशा एक या दो लोग ऐसे होते हैं जिनके पास स्वर्ग को मात देने की योग्यता होती है, वह इसी श्रेणी में आते हैं। हालांकि उन्हें कभी भी औपचारिक प्रशिक्षण नहीं मिला, स्पिरिट एरेस और ट्रू क्यूई पर उनका नियंत्रण और यहां तक कि जड़ी बूटियों को चुनने और संसाधित करने की उनकी क्षमता, सभी उनकी अपनी अनूठी अंतर्दृष्टि की छाप दिखाती है, जो वास्तव में एक बहुत अच्छा बीज है। हाँ, डियाओ ने जोर से आह भरते हुए कहा, मास्टर, हमें जंगल से निकले एक साल से थोड़ा ही अधिक समय हुआ है, फिर भी मैं पहले ही दो अलग अलग लोगों से हार चुका हूँ। पिछली असफलता को हल्के में लिया जा सकता है, आखिरकार उसकी काया विशेष थी, लेकिन आज की हार ने मुझे सचमुच कुछ हद तक भ्रमित कर दिया है। उन्हें इस प्रतियोगिता को जीतने की अपनी क्षमता पर बहुत भरोसा था, लेकिन आखिरी समय में देवेश ने वास्तव में पिल वेंस के साथ एक गोली को सफलतापूर्वक परिष्कृत कर लिया था, जिससे उन्हें हार का सामना करना पड़ा। तब तुम्हें अब अच्छी तरह से समझ जाना चाहिए कि खुद को बेहतर बनाने के लिए हमेशा प्रयास करने का क्या मतलब है। हमेशा स्वर्ग से परे स्वर्ग होते हैं और लोगों से परे लोग होते हैं, बूढ़े व्यक्ति ने गंभीरता से कहा। दियाओ ने बार बार सिर हिलाया। मास्टर निश्चिंत हो सकते हैं कि शिष्य अल्केमिक तरीके के अध्ययन में अपने प्रयासों को दोगुना कर देगा और निश्चित रूप से मास्टर की उम्मीदों को निराश नहीं करेगा।
बूढ़े ने अपनी दाढ़ी सहलाई, मुस्कुराया और हल्के से सिर हिलाया। हालाँकि उसकी आँखों की गहराई में रोशनी की एक किरण थी, उसने कुछ सोचा, लेकिन अपने प्रशिक्षु से न कहने का फैसला किया। इस बार डियाओ द्वारा वापस लाई गई गोली से बूढ़े व्यक्ति ने कुछ परिचित निशान खोजे थे, विशेष रूप से स्पिरिट एरे तकनीक से जिसका उपयोग इस युवा अल्केमिस्ट ने इस गोली को परिष्कृत करते समय किया था। ये निशान कुछ कुछ उन निशानों से मिलते जुलते लग रहे थे, जिनका इस्तेमाल उस छोटी लड़की ने किया था जिसने एक साल पहले डी याओ को हराया था। क्या दोनों के बीच किसी तरह का रिश्ता है? बूढ़ा व्यक्ति चिंतित हो गया। उसके दिल में इस देवेश के बारे में काफ़ी उत्सुकता थी और वह उससे मिलने के लिए बहुत उत्सुक था। दो दिन बाद कैंग यान और अन्य लोग अंततः लौट आए। जब देवेश ने उन्हें दोबारा देखा तो पाया कि उसके मार्शल अंकल के हावभाव बहुत अच्छे नहीं थे। एक छोटा ब्रेक लेने और कुछ चाय पीने के बाद ली वान ने ज़ोर से आह भरी और कहा, ऐसा लगता है कि हमने ट्रांसेंडेंट रियलम मास्टर्स के प्रति हज़ारों साल के दानव फूल के आकर्षण को कम करके आका है। इस बार का मामला शायद थोड़ा मुश्किल होगा। ऐसा कैसे? देवेश ने पूछा। यहाँ बहुत सारे लोग हैं, पहले से ही कम से कम सौ पारलौकिक क्षेत्र पहाड़ के चारों ओर इकट्ठे हुए हैं, जो हज़ार साल के दानव फूल के खिलने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। वास्तविक दिन में यह संख्या संभवतः तिगुनी हो जाएगी, कैंग यान ने थोड़ी असहाय आह भरते हुए उत्तर दिया। देवेश का चेहरा भी काफ़ी बदल गया। तीन सौ से अधिक ट्रांसेंडेंट, भले ही उनमें से केवल दस प्रतिशत तीसरे क्रम के थे, फिर भी इसका मतलब था कि कम से कम तीस होंगे। हालाँकि सोअरिंग हेवन संप्रदाय के चारों संरक्षक अविश्वसनीय रूप से मज़बूत थे, एक ही क्षेत्र में विरोधियों पर आसानी से हावी होने में सक्षम थे। इतने सारे स्वामी के बीच ऐसे अराजक माहौल में देवेश को आरोही हेवन क्लिफ तक ले जाना और एकाधिकार जमाना अभी भी बहुत मुश्किल होगा। हज़ार साल का दानव फूल। यदि चीज़ें खराब हुई तो इस बात की भी संभावना थी कि वे पूरी तरह से नष्ट हो जाएँ। देवेश जैसी प्रतिभाएँ अविश्वसनीय रूप से दुर्लभ थीं, इसलिए अब कैंग यान और अन्य तीन को विचार करना था कि क्या यह जोखिम लेना उचित था। यदि वे परिणाम बर्दाश्त नहीं कर सकते तो उनके लिए अब फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी छोड़ना सबसे अच्छा होगा। क्या होगा अगर हमें किसी के साथ काम करने के लिए मिल जाए? यह प्रस्ताव रखते ही देवेश के हावभाव एक बार फिर बदल गए। हमें किसके साथ काम करने के लिए मिल सकता है? कैंग यान ने धीरे से अपना सिर हिलाया। हर कोई हज़ार साल के दानव फूल का लक्ष्य बना रहा है, इसलिए सहयोग करने के लिए किसी को ढूंढना यथार्थवादी नहीं है। सहयोग करने का अर्थ है सहस्त्रवर्ष दानव फूल के औषधीय द्रव्य को विभाजित करना। यहाँ पहले से ही हम में से चार लोग हैं जिन्हें हिस्सेदारी की आवश्यकता है और कोई नहीं जानता कि हज़ारों साल के दानव फूल से कितना औषधीय तरल संघनित किया जा सकता है। अगर अंत में पर्याप्त नहीं है तो यह केवल एक और विवाद को जन्म देगा। क्या होगा अगर कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसे हज़ार साल के दानव फूल के औषधीय तरल में कोई दिलचस्पी न हो तो क्या हम उनके साथ काम कर सकते हैं? देवेश ने मुस्कुराते हुए पूछा। हमें ऐसा व्यक्ति कहाँ मिलेगा? द्वारा बंद। आपका मतलब उस छोटे लड़के से है? फ़ी यू ने सोच समझकर बात की, जल्दी से समझ में आ गया कि देवेश किसके बारे में बात कर रहा था। एन देवेश ने सिर हिलाया। लड़का, कौन सा छोटा लड़का? लीवान ने चिल्लाते हुए कहा, क्या हमने यह नहीं कहा था कि हमारे वापस आने से पहले आपको इन दिनों सराय में रहना चाहिए? कोई बात नहीं, यह सिर्फ़ एक छोटी सी सैर थी। फ़ी यू ने तुरंत विषय स्थानांतरित किया। वास्तव में, हम एक बहुत ही दिलचस्प छोटे साथी से मिले।
आइए इसके बारे में सुने, कैंग यान ने उत्सुकता से पूछा। देवेश ने तुरंत उन घटनाओं का सारांश दिया जिसके कारण उनकी मुलाकात दियाओ से हुई, जिससे उनके तीन मार्शल चाचाओं को बहुत आश्चर्य हुआ, खासकर जब उन्होंने उल्लेख किया कि कैसे एक वास्तविक संत क्षेत्र मास्टर झो लियांग ने इस अजीब लड़के के साथ व्यवहार किया, यहाँ तक कि अपनी मालकिन को निर्वासित करने में भी संकोच नहीं किया। बाद वाले को संतुष्ट करें। इस सब पर विचार करने पर इस दियाओ की पहचान निश्चित रूप से असाधारण थी। इसके अलावा वह झो लियांग का नहीं, बल्कि डेमन रेस मास्टर एओगु का मेहमान था। झो लियांग जो मानव जाति से था, वास्तव में उसकी रक्षा के लिए आगे आया था, जिससे देवेश के मार्शल अंकल की रुचि और बढ़ गई थी। हालाँकि वे इस लड़के से कभी नहीं मिले थे, देवेश का विवरण सुनने के बाद वे तीनों अस्पष्ट रूप से डियाओ के पीछे छिपी एक विशाल छाया को चुपचाप उसकी रक्षा करते हुए देख पा रहे थे। क्या वह भरोसेमंद है? कैंग यान ने गंभीरता से पूछा। मुझे ऐसा विश्वास है, देवेश ने सिर हिलाया। निष्पक्ष रूप से मैं भी उस पर विश्वास करता हूँ, वह छोटा लड़का आधा भी बुरा नहीं है, फ़ी यू ने मुस्कुराते हुए कहा। चूँकि आप दोनों ऐसा कहते हैं, यह विश्वसनीय होना चाहिए, कैंग यान ने सिर हिलाया, दूसरे पक्ष ने संकेत दिया कि वह आपके साथ काम करना चाहता है है ना? यही उसने कहा था। ऐसा लगता है कि आरोही स्वर्ग चट्टान पर उनका कोई अन्य उद्देश्य है, जिससे जनता अनजान है। अगर ऐसा मामला है तो आपको उससे इस बारे में बात करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हर कोई अपनी जरूरतों के हिसाब से काम कर सके तो यह सबसे अच्छा होगा। कैंग यान की आँखें चमक उठीं, हालाँकि अगर वह औषधीय नहीं चाहता है हज़ार साल के दानव फूल का तरल पदार्थ, वह आखिर है क्या? हमें इसकी स्पष्ट रूप से जाँच करने की आवश्यकता है ताकि किसी जाल में न फंसे। तो फिर मैं उससे बात करने के लिए सिटी लॉर्ड्स मेंशन में जाऊँ तो कैसा रहेगा? देवेश ने पूछा। दियाओ ने पहले जो कहा उससे वह भी काफ़ी चिंतित था। ऐसा लगता है कि यह आदमी कुछ रहस्य जानता था जो दूसरों को नहीं पता था। देवेश को यह जानने में दिलचस्पी थी कि उसे यह छिपी हुई जानकारी कहाँ से मिली। इसके अलावा देवेश जानना चाहता था कि डी याओ के पीछे कौन सी ताकत थी। झो लियांग के लिए एक युवा व्यक्ति के साथ इतनी विनम्रता से व्यवहार करना असंभव था, अगर डियाओ के पीछे कोई बेहद शक्तिशाली व्यक्ति नहीं था, जिस पर वह एहसान करना चाहता था। यदि देवेश का अनुमान सही था तो इस व्यक्ति को डी याओ का मास्टर होना चाहिए और उन्हें वर्तमान में सिटी लॉर्ड्स मिशन में अतिथि भी होना चाहिए। यह व्यक्ति निस्संदेह एक शीर्ष स्तर का कीमिया ग्रैंड मास्टर था। ऐसे मास्टर के साथ बात करने में सक्षम होना देवेश के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। अपने कई मार्शल चाचाओं की सहमति प्राप्त करने के बाद देवेश फ़ी यू के साथ चला गया और सिटी लॉर्ड्स मिशन की ओर चला गया। हालाँकि इससे पहले कि वे दूर जा पाते, उन दोनों की मुलाकात एक परिचित जोड़े से हुई, एक बूढ़ा, एक युवा। यह बूढ़ा व्यक्ति डुवान और युवा मीना था। उन पर नज़र पड़ने पर मीना खुशी से दौड़ी और फ़ी यू से कुछ शब्द कहे, इससे पहले कि उसकी खूबसूरत आँखें देवेश पर पड़ी और पूछा, यह खिलौना लड़का कौन है?
देवेश का चेहरा तुरंत काला पड़ गया। क्या कहा तुमने? मीना अपना मुँह ढकने से खुद को नहीं रोक सकी और उसने देवेश को हैरानी से देखा। उसकी ओर इशारा करते हुए उसने हकलाते हुए कहा, तुम। लेकिन तुम कैसे हो? अचानक कुछ याद आया। उसने ताली बजाई और सिर हिलाया। ठीक है, ओल्ड मैन डू ने तुम्हें वह चीज दी थी, मैं लगभग भूल ही गई थी। इतना कहते ही वह आगे बढ़ी और आश्चर्य से बड़बड़ाते हुए देवेश के चेहरे को चिकोटी काटने और खींचने लगी। ओल्ड मैन डू और फ़ी यू बस एक तरफ खड़े हो गए और हस्तक्षेप करने का कोई प्रयास किए बिना व्यंग्यपूर्वक मुस्कुराए। तुम छोटे कमीने हो, फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में आते ही इतनी परेशानी खड़ी कर देते हो कि तुम सच में शांत नहीं बैठ सकते हो। मीना खुशी से मुस्कुराई, देवेश के नए सुंदर चेहरे के साथ उत्साह से खेल रही थी। आप इसके बारे में पहले ही सुन चुके हैं? फी यू मीना की ओर सुंदरता से मुस्कुराई। इन पूरे फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी को इसके बारे में पता है। मीना ने देवेश के चेहरे को ऐसे मसलते हुए सिर हिलाया जैसे उसे कोई नया खिलौना मिल गया हो और वह खुशी से उसके साथ खेल रही हो। देवेश धीरे धीरे इससे निराश हो गया, लेकिन क्रोधित होने के बजाय उसने एक बुरी मुस्कान दिखाई और जवाब दिया, अगर तुम मुझे चिकोटी काटती रहोगी तो मुझे वापस लड़ना होगा। छोटी लड़की, एक इंच लेने के बाद एक गज की दूरी तक मत पहुंचो। इतना कहते हुए उसने अपनी नजर उसकी गोल गोल छाती पर डाली। उसकी आंखें एक भयावह रोशनी से भर गईं। मीना अचानक पीछे हट गई और उसने अपनी बाहों को रक्षात्मक रूप से अपनी छाती पर पार कर लिया और अपने दांत पीस लिए। दुष्ट ओल्ड मैन डू, आप कहाँ जा रहे हैं? देवेश ने इस पागल लड़की पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और अपना ध्यान डू वान की ओर लगा दिया। अल्केमिस्ट गिल्ड द्वारा आयोजित मुख्य चौराहे पर एक कीमिया प्रतियोगिता होने जा रही है। यह बूढ़ा व्यक्ति मीना को प्रतियोगिता में ला रहा था। वह अक्सर बाहर नहीं आती है, इसलिए यह उसके लिए एक अच्छा अनुभव होगा, डूवान ने समझाया और अचानक उम्मीद की मुद्रा में आकर उसने पूछा, छोटे दोस्त यांग, क्या तुम भाग लेना चाहते हो? हालांकि पंजीकरण का समय बीत चुका है, इस बूढ़े व्यक्ति की सिफारिश से प्रतियोगिता में शामिल होने में कोई समस्या नहीं होगी। अच्छा है, आपको जाना होगा। प्रतिस्पर्धा करने वाले सभी लोग युवा पीढ़ी से हैं। यदि आप जाते हैं तो आप निश्चित रूप से हमारी grand boulder city alchemist guild शाखा को कुछ प्रसिद्धि अर्जित कर सकते हैं, मीना ने उत्सुकता से कहा। देवेश ने अपनी नाक खुजाई और मुस्कुराया, बूढ़े आदमी, क्या तुमने शायद कोई विशेष चक्कर लगाया? डूवान बिना किसी शर्म के मुस्कुराया, क्या मेरे छोटे दोस्त यांग ने मुझे देखा है? यदि डूवान वास्तव में मुख्य चौराहे की ओर जा रहा था तो उसके यहाँ आने का कोई मतलब नहीं था। जब कुछ दिन पहले देवेश और फी यू ट्रेडिंग डिस्ट्रिक्ट का दौरा कर रहे थे तो देवेश ने भी इस कीमिया प्रतियोगिता के बारे में सुना था और जानता था कि यह यहाँ कहीं भी आयोजित नहीं की जा रही थी। हजार साल के दानव फूल के कारण अनगिनत कीमियागर फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में एकत्र नहीं हुए थे, जो वास्तव में एक दुर्लभ घटना थी। अल्केमिस्ट गिल्ड स्वाभाविक रूप से इस स्थिति का लाभ उठाकर अल्केमिस्टों की युवा पीढ़ी के मानक की जांच करने के लिए उन्हें आदान प्रदान और प्रतिस्पर्धा के लिए एक मंच प्रदान करने का प्रयास करेगा। दरअसल इस बूढ़े आदमी ने कुछ पुराने दोस्तों के साथ शर्त लगाई थी कि हमारी अल्केमिस्ट गिल्ड की किस शाखा में सबसे अच्छा जूनियर होगा।
और शर्त हमारे यूनिवर्स बैग्स में किसी एक आइटम की थी। आखिरकार इन पुराने साथियों की विरासत काफी समृद्ध है, डुवान ने अपनी बिक्री पिच बनाई। मीना ने यह भी कहा, यदि आप अंतिम जीत हासिल कर सकते हैं तो अल्केमिस्ट गिल्ड दुर्लभ जड़ी बूटियों और यहाँ तक कि एक उच्च गुणवत्ता वाली गोली भट्टी का उदार इनाम भी प्रदान करेगा। इतना कहकर उसने बेशर्मी से देवेश की बाह पकड़ ली और विनती करते हुए बोली, बड़े भाई देवेश, आपको जाना होगा। जूनियर सिस्टर वास्तव में वह गोली भट्टी चाहती है। यह एक सेंट ग्रेड आइटम है। मीना को इस तरह से हरकत करते देख देवेश के रोंगटे खड़े हो गए, लेकिन फिर भी वह हल्की सी मुस्कुराहट बनाए रखने में कामयाब रहा। चूंकि ओल्ड मैन डू ने पूछा है तो मैं कैसे मना कर सकता हूँ? मुझे अब और मत हिलाओ, तुम मुझे चक्कर में डाल रहे हो। तुम सचमुच आओगे? महान मीना उत्साह से चिल्लाई। देवेश केवल एक पल के लिए झिझका और फिर सिर हिलाया। अच्छा है, अगर मैं अंतिम जीत हासिल कर सकता हूं तो मुझे उम्मीद है कि मैं शर्त और पुरस्कार से अपनी जरूरत की जड़ी बूटियां चुन सकता हूं। जहां तक गोली भट्टी की बात है तो मुझे इसकी जरूरत नहीं है। यह और फिर कोई समस्या नहीं, मीना ने चावल चुगने वाली मुर्गी की तरह गुस्से से अपना सिर हिलाया। इतने उत्साहित मत होइए, इस दुनिया में कई मजबूत कीमियागर हैं, जरूरी नहीं कि मैं हंसने वाला आखिरी व्यक्ति हूं। नहीं, यह कीमियागरों की युवा पीढ़ी के बीच एक प्रतियोगिता है, इसलिए कोई भी आपको हरा नहीं सकता है, मीना ने देवेश पर विश्वास से भरे हुए उत्तर दिया। हजार साल के दानव फूल के बारे में डी याओ के साथ बातचीत करने के लिए सिटी लॉर्ड्स मेंशन की यात्रा को अस्थायी रूप से स्थगित कर दिया गया था। किसी भी मामले में देवेश इतनी जल्दी में नहीं था। देवेश ओल्ड मैन डू के अनुरोध पर सहमत हो गया क्योंकि ओल्ड मैन डू उसके लिए बहुत अच्छा था। ग्रैंड बोल्डर सिटी में अगर ओल्ड मैन डू की ईमानदार देखभाल नहीं होती तो देवेश इतनी आसानी से बस नहीं पाता और अंततः ओल्ड मैन डू के कारण ही कैंग यान ने उसे पाया। इसके अलावा देवेश वास्तव में संभावित मुनाफे से प्रलोभित था। उसने अब Saint Pill the demon god citadel को परिष्कृत करने के लिए बहुत सारी आवश्यक जड़ी बूटियां एकत्र कर ली थीं, यहां तक कि कुछ दिनों पहले की अत्यंत दुर्लभ अर्थ फायर कोर भी, लेकिन अभी भी कुछ कीमती सामग्रियां थीं जिन्हें उसे प्राप्त करना बाकी था। ओल्ड मैन डू के इन पुराने दोस्तों के पास जरूरी नहीं कि देवेश को जो चाहिए वह हो, लेकिन उनके पास उन्हें हासिल करने का एक तरीका हो सकता है, इसलिए उनके साथ अच्छे संबंध स्थापित करना किसी भी तरह से एक दुष्कर्म नहीं था। जब तक शेष जड़ी बूटियां एकत्र की जा सकती थीं और वह अपने कीमिया कौशल को बढ़ावा देना जारी रखता था, देवेश स्नो माउंटेन रेंज में लौट सकता था और प्राचीन दानव कबीले को बाहर ला सकता था। इस अपरिचित क्षेत्र में उसे तत्काल अपनी ताकत और समर्थन की आवश्यकता थी। फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी के उत्तर पश्चिमी कोने में 300 मीटर खुले चौक के आसपास लोगों की एक बड़ी भीड़ जमा हो गई थी। लगभग कुछ सौ टेबलें लगाई गई थीं। ये टेबलें अल्केमिस्ट के लिए तैयार की गई थीं, जो जल्द ही प्रतियोगिता में भाग लेने वाले थे। चौराहे के बाहर अनगिनत कृषक और कीमियागर चुपचाप इंतजार कर रहे थे, जबकि कई सफेद बालों वाले बूढ़े अंतिम तैयारी में व्यस्त थे। देवेश की मानसिक स्थिति शांत थी, बिना ज्यादा तनाव के। वहीं दूसरी ओर मीना इतना शानदार दृश्य देखने के बाद लगातार बातें कर रही थी, एक ग्रामीण लड़की की तरह जिसने कभी दुनिया को अचानक शानदार शहर में प्रवेश करते नहीं देखा था। यहाँ सब कुछ उसके लिए ताज़ा और अद्भुत था।
भाई यांग, सहसा किसी ने बगल से पुकारा। देवेश ने देखा और महसूस किया कि डी याओ भी यहीं था और उसके पीछे काले कवच पहने दो शक्तिशाली ट्रांसेंडेंट थे। ऐसा लग रहा था जैसे कुछ दिन पहले की घटना के बाद सिटी लॉर्ड्स मेंशन ने इन दो अंगरक्षकों को विशेष रूप से उसके लिए तैयार किया था। उन्होंने इस युवक के प्रति जो देखभाल दिखाई वह वास्तव में असाधारण थी। आप भी आए, देवेश मुस्कुराया। यह एक सुखद संयोग था। अगर देवेश सीधे सिटी लॉर्ड्स मेंशन में गया होता तो शायद उसे डियाओ की याद आ जाती क्योंकि डियाओ वास्तव में यहाँ आया था। मैं मनोरंजन देखने आया था, डियाओ मुस्कुराई, क्या आप भी उत्साह का आनंद लेने आए थे? देवेश ने हल्के से कहा, मैं प्रतियोगिता में शामिल होने आया हूँ। गंभीरता से डियाओ स्पष्ट रूप से आश्चर्यचकित रह गए, यदि आप भाग लेते हैं तो प्रतियोगिता आयोजित करने का भी क्या मतलब है? अल्केमिस्टों की युवा पीढ़ी में जो लोग स्पिरिट ग्रेड तक पहुँच चुके थे, उन्हें पहले से ही बहुत अच्छे अंकुर माना जाता था और उनकी संख्या काफी कम थी। देवेश जैसे शैतानों के बारे में भूल जाइए जो पहले ही स्पिरिट ग्रेड टॉप रैंक तक पहुँच चुके थे। इन परिस्थितियों में उनका भाग लेना वास्तव में कमजोरों को धमकाने से ज्यादा कुछ नहीं था। देवेश ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं बस यूँ ही खेल रहा हूँ। दियाओ की नजर चमक उठी और उसके चेहरे पर एक शरारती मुस्कान आ गई, यदि आप भाग लेने जा रहे हैं तो मैं भी भाग लेना चाहता हूँ। देवेश, यह कौन है? मीना ने डियाओ को घूरते हुए अपनी आँखें झपकाईं। यह वही व्यक्ति है जिसने कुछ दिन पहले अर्थ फायर कोर के लिए मेरे साथ प्रतिस्पर्धा की थी। दियाओ, देवेश ने परिचय देते हुए आगे डुवान और मीना की ओर इशारा करते हुए कहा, ये दोनों ओल्ड मैन डू हैं। डुवान ग्रैंड बोल्डर के मैनेजर हैं, शहर की अल्केमिस्ट गिल्ड शाखा, और मीना एक spirit grade low rank alchemist. दियाओ ने अपनी अभिव्यक्ति ठीक की और आदरपूर्वक अपनी मुट्ठियां पकड़ लीं। तो यह grand boulder city alchemist guild का प्रबंधक है। Junior the old man do का स्वागत करता है। क्या तुम मुझे जानते हो? डूवान हल्के से मुस्कुराए। मेरे गुरु ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया है। मास्टर ने कहा कि आप दुनिया के उन कुछ कीमियागरों में से एक हैं जिनके सेंट ग्रेड मिडरैंक कीमियागर बनने की संभावना है। आपके आदरणीय मास्टर। दुवान की अभिव्यक्ति बदल गई। क्षमा करें, मेरे गुरु मुझे खुले तौर पर अपना नाम उजागर करने की अनुमति नहीं देते हैं, दियाओ ने समझाया। डुवान थोड़ा निराश होने से खुद को नहीं रोक सका, लेकिन उसने तुरंत खुद को संभाला और सिर हिलाया। यह ठीक है क्योंकि आपके मास्टर ने इतना कुछ कहा है, वह अवश्य ही मेरा डुवान का सीनियर होगा। उस स्थिति में कृपया उसे बताएँ कि यह डुवान निश्चित रूप से उसकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा और अपने जीवनकाल में सेंट ग्रेड मिडरैंक पर पहुंचेगा। दियाओ ने विनम्रता से सिर हिलाया। जूनियर निश्चित रूप से ओल्ड मैन डू की भावना को मेरे मास्टर तक पहुंचाएगा। युवाओं के प्रति मेरा सम्मान, डूवान ने आ भरी। मैंने सोचा था कि छोटा दोस्त यांग इस दुनिया के कीमियागरों की युवा पीढ़ी में सबसे अच्छा था, लेकिन छोटे दोस्त डी को देखने पर मुझे अब एहसास हुआ कि इस बूढ़े गुरु की आँखें अभी भी बहुत अच्छी हैं। अनुभवहीन छोटा दोस्त डी किसी भी तरह से छोटे दोस्त यांग से कमतर नहीं है।
ओल्ड मैन डू, तुम्हें कैसे पता कि उसकी कीमिया तकनीक देवेश से तुलनीय है? मीना ने उत्सुकता से पूछा। हो हो, कीमियागर सामान्य कृषकों के समान नहीं होते हैं। जब आप मेरे जितने बूढ़े हो जाएँगे तो आप स्वाभाविक रूप से ऐसी चीजों को देखने में सक्षम हो जाएँगे, डुवान मुस्कुराए। मीना ने डी याओ पर नजर डाली और पाया कि डी याओ ने वास्तव में उदासीन भाव धारण किया था, जैसे कि ओल्ड मैन डू के मूल्यांकन को स्वीकार करना स्वाभाविक था। मीना ने इस पर असंतोष व्यक्त किया और तुरंत कहा, ऐसा लगता है कि आप काफी अहंकारी हैं। उन्हें मैं हूं, डी याओ अवाक रह गया। मीना ने सिर हिलाया और कहा, मैं देखना चाहता हूं कि क्या आपकी कीमिया तकनीक वास्तव में देवेश के बराबर है। ओल्ड मैन डू, उसे साइन अप करने दीजिए, कौन जानता है, शायद वह सिर्फ एक कढ़ाई वाला तकिया है जो देखने में सुखद है लेकिन अंततः बेकार है। मीना, असभ्य मत बनो, ओल्ड मैन डू ने तुरंत फटकार लगाई। अच्छा है, चूंकि भाई यांग भाग ले रहे हैं, निश्चित रूप से मुझे भी भाग लेना होगा, दियाओ ने खुशी से कहा। सीनियर डू, अगर मैं आपकी अल्केमिस्ट गिल्ड शाखा के नाम से प्रवेश करूं तो कैसा रहेगा? यह सुनकर डूवान कड़वाहट से मुस्कुराने से खुद को नहीं रोक सका और अपना सिर हिलाते हुए बोला, ऐसा लगता है कि मेरे पुराने दोस्तों को आज बड़े पैमाने पर रक्तस्राव होगा। मूल रूप से केवल देवेश के भाग लेने से पहला स्थान पहले से ही उसका था, और अब जब दियाओ भी इस मनोरंजन में शामिल हो रहा था तो स्पष्ट रूप से किसी और के जीतने की कोई संभावना नहीं थी। मुझे आशा है कि उन पर बहुत अधिक प्रहार नहीं किया जाएगा, ओल्ड मैन डू ने गुप्त रूप से सोचा। अब जब दियाओ इसमें शामिल हो रहा था तो देवेश केवल उसे अपने साथ रख सकता था और कोशिश कर रहा था कि ज्यादा परेशानी न हो। दुवान चौराहे के शीर्ष पर ऊंचे मंच पर गए और पंजीकरण प्रक्रिया पूरी की। जल्द ही देवेश और डियाओ के लिए दो नंबर प्लेटों के साथ लौट आए। ये दोनों युवा उपस्थित अन्य सभी कीमियागरों से अलग थे। दोनों ने बिना किसी तनाव या उत्तेजना के आकस्मिक अभिव्यक्ति की। ऐसा लग रहा था कि वे वास्तव में यहाँ केवल आकस्मिक रूप से खेलने आए थे। जब वे इंतजार कर रहे थे, लोगों का एक समूह, उनके सिर पर कई बूढ़े लोग थे और उनके पीछे कुछ युवा कीमियागर थे। देवेश को अचानक समझ आया कि ये वही पुराने दोस्त होंगे जिनका जिक्र ओल्ड मैन डू ने किया था। जब यह समूह उनके सामने पहुंचा तो सभी ने मुस्कुराकर एक दूसरे को बधाई दी। यह दृश्य काफी सौहार्दपूर्ण था। ये बूढ़े लोग कई वर्षों से दोस्त थे, इसलिए स्वाभाविक रूप से उनकी दोस्ती काफी गहरी थी। दूसरी ओर युवा पीढ़ी के अल्केमिस्ट एक दूसरे को थोड़ी शत्रुता के साथ देख रहे थे, जिससे कुछ हद तक अजीब माहौल बन गया था। पुरानी पीढ़ी के सदस्यों ने भी इसका पता लगाया, लेकिन इसे रोकने का कोई प्रयास नहीं किया। इसके विपरीत वे लगातार इन युवाओं को अपने शब्दों से उत्तेजित कर रहे थे, जैसे कि उन्हें डर था कि दुनिया इतनी अराजक नहीं होगी। परिणामस्वरूप देवेश और डी याओ की शांति ने उनका ध्यान खींचा। ओल्ड मैन डू के सभी पुराने दोस्तों ने इन दोनों युवाओं के बारे में विवरण जानने की कोशिश की, लेकिन ओल्ड मैन डू हमेशा उन्हें हंसा देते थे और विषय बदल देते थे। अचानक एक घंटा बजने लगा और वायु वाद्य यंत्रों की धुन बजने लगी, जिससे बेहद जीवंत दृश्य तुरंत शांत हो गया। ऊंचे मंच पर जल्द ही एक राजसी आवाज आई, सभी को नमस्कार, यह फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी की अल्केमिस्ट गिल्ड शाखा के प्रबंधक लियू फू हैं।
दूर से आने वाले सभी कीमियागरों का यह लियू हार्दिक स्वागत करता है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि फ्लोटिंग क्लाउड्स सिटी में आने का हर किसी का उद्देश्य क्या है। इतनी दूर से इतने सारे दोस्तों का एक साथ इकट्ठा होना एक दुर्लभ घटना है, इसलिए मेरे अल्केमिस्ट गिल्ड ने इस कीमिया प्रतियोगिता की मेजबानी करने का अवसर लिया है। मुझे आशा है कि आप सभी आज अपना सारा कौशल सामने रखेंगे ताकि हम युवा पीढ़ी के बीच नंबर एक कीमियागर का चयन कर सकें। अभिवादन के कुछ शब्द कहने के बाद लियूफू ने तुरंत प्रतियोगिता के नियमों के साथ साथ अंतिम इनाम के बारे में भी जाना। सेंट ग्रेड गोली भट्टी को प्रथम स्थान दिए जाने की घोषणा ने तुरंत अनगिनत कीमियागरों की आंखें लाल कर दी। मीना भी अविश्वसनीय रूप से उत्साहित थी, उसकी अभिव्यक्ति जोश से जल रही थी जैसे कि वह तब तक शांत नहीं होगी जब तक कि सेंट ग्रेड की गोली भट्टी उसकी नहीं हो जाती। कुछ देर तक बोलने और सभी का उत्साह बढ़ाने के बाद लियू फू रुके और भीड़ पर अपनी नजरें घुमाई और मुस्कुराते हुए घोषणा की, अब प्रतियोगिता शुरू होने दीजिए, कृपया आपको प्राप्त नंबर प्लेट के अनुसार अपना स्थान ज्ञात करें। जैसे ही उसने ऐसा चिल्लाया, सैकड़ों लोग चौक पर जमा हो गए। ये सभी लोग युवा पीढ़ी के कीमियागर थे, जिनकी अधिकतम आयु 40 वर्ष से अधिक नहीं थी। ये सभी कीमियागर कम से कम रहस्यमयी श्रेणी तक पहुंच चुके थे, जबकि केवल लगभग 10 प्रतिशत ही स्पिरिट ग्रेड कीमियागर थे। देवेश और डियाओ ने एक दूसरे पर नजर डाली, इससे पहले कि वे भी धीरे धीरे चौराहे की ओर चले। वे दोनों साइन अप करने वाले अंतिम व्यक्ति थे, इसलिए उनका स्थान स्वाभाविक रूप से पीछे के कोने पर था और यह बिल्कुल स्पष्ट था कि उनकी टेबल अभी अभी जोड़ी गई थी। यदि ओल्ड मैन डू ने कड़ी मेहनत नहीं की होती तो वे दोनों निश्चित रूप से भाग लेने के पात्र नहीं होते। हालांकि यह देवेश के इरादों के अनुरूप भी था, वह इस अवसर का उपयोग डी याओ के साथ सहयोग करने पर चर्चा करने के लिए कर सकता था। उनके सामने मेज पर एक यूनिवर्स बैग था। देवेश ने उसे उठाया और अपनी दिव्य इंद्रियों से उसकी जांच की। तुरंत पता चला कि इसमें बड़ी संख्या में जड़ी बूटियों के साथ साथ एक गोली भट्टी भी थी। गोली भट्टी मिस्टीरियस ग्रेड मिड रैंक थी और जड़ी बूटियों का ग्रेड भी उच्च नहीं था, केवल कुछ ही स्पिरिट ग्रेड तक पहुंच रहे थे। इन लगाई गई सीमाओं के साथ यहाँ के अधिकांश कीमियागर न्यायाधीशों की अंतिम समीक्षा और तुलना को आसान बनाते हुए अपने कौशल को आसानी से प्रदर्शित करने में सक्षम होंगे। कीमिया प्रतियोगिता को कई आयोजनों में विभाजित किया गया था, जिनमें पहला आयोजन औषधीय तरल का शोधन था। एक निर्दिष्ट समय के भीतर औषधीय तरल की मात्रा जितनी अधिक हो सकती है और वह औषधीय तरल जितना शुद्ध होगा, उनका स्कोर उतना ही अधिक होगा। यह कहा जा सकता है कि हर किसी का शुरुआती बिंदु बिल्कुल एक जैसा था, इसलिए अंतिम परिणाम प्रत्येक व्यक्ति के अपने कौशल पर निर्भर करेगा। लियूफू ने शब्द दिया और प्रतियोगिता आधिकारिक तौर पर शुरू हुई। देवेश ने यूनिवर्स बैग में से सभी जड़ी बूटियां निकाली, उनमें से कुछ को उठाया और उन्हें अपनी ट्रू क्यूई से परिष्कृत करने से पहले अपने हाथों की हथेलियों पर रख लिया। पूरे समय उनके चेहरे पर एक आरामदायक अभिव्यक्ति रही। डियाओ की ओर अपनी नजरें घुमाते हुए देवेश ने पाया कि डियाओ ने भी ऐसा ही किया था। एक उत्कृष्ट कीमियागर एक साथ कई जड़ी बूटियों को परिष्कृत करके एक औषधीय तरल बनाने में सक्षम होगा। मीना, जो चौक के केंद्र में स्थित था, ने भी प्रभावशाली गति प्रदर्शित की।
हालाँकि उसे देवेश के साथ प्रतिस्पर्धा करने का कोई भरोसा नहीं था, फिर भी यहाँ एकत्रित अन्य सभी कीमियागरों की तुलना में वह निस्संदेह उत्कृष्ट थी। ट्रूक्यूई की लपटें नाची और जड़ी बूटियों को तुरंत औषधीय तरल में संघनित किया गया और उनकी अशुद्धियाँ हटा दी गईं। ये सभी गतिविधियाँ सुचारू और व्यवस्थित थीं। भाई दी, उसके हाथ चलते रहने पर देवेश ने पुकारा, उस सहयोग के बारे में जिसका आपने पहले उल्लेख किया था। क्या आपने मेरे प्रस्ताव पर विचार किया है? दी याओ ने वापस बुलाया, उसकी गति में जरा भी कमी नहीं आई। हम सहयोग कर सकते हैं, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि यदि आपका लक्ष्य हज़ार साल के दानव फूल का औषधीय तरल नहीं है तो आप इसमें भाग क्यों ले रहे हैं? मुझे डर है कि मैं अभी कुछ नहीं कह सकता। मैं आपको केवल इतना बता सकता हूँ कि औषधीय तरल को गाढ़ा करने से आपके और मेरे लिए समान रूप से बहुत लाभ होता है। स्वाभाविक रूप से मैं जिस औषधीय तरल को संघनित करता हूँ वह सब आपको दिया जा सकता है। आपके कई मार्शल चाचाओं और मार्शल चाची को इसकी आवश्यकता है है ना? अच्छा, देवेश ने सिर हिलाया। अगले ही पल उसकी भौहें थोड़ी सिकुड़ गईं। अगर यह सुविधाजनक है तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये फायदे क्या हैं? ऐसा नहीं है कि यह असुविधाजनक है, बात बस इतनी है कि मुझे नहीं पता। दी याओ ने मुस्कुराते हुए अपना सिर हिलाया। मेरे मास्टर ने मुझे केवल इतना ही बताया था, मैं बस उनके निर्देशों का पालन कर रहा हूँ। दियाओ ने एक बार फिर अपने रहस्यमय गुरु का जिक्र किया, जिससे देवेश की जिज्ञासा बढ़ गई। वह नहीं जानता था कि यह गुरु कितना शक्तिशाली और प्रभावशाली था, लेकिन वह जानता था कि अगर उसने सीधे कुछ भी पूछा तो उसके अधिकांश प्रश्नों का कोई उत्तर नहीं मिलेगा। मेरी तरफ चार थर्ड ऑर्डर ट्रांसेंडेंट हैं जो मुझे आरोही स्वर्ग चट्टान तक ले जा सकते हैं। आपके बारे में क्या? भाई दी, देवेश ने फिलहाल उन चीजों पर ध्यान केंद्रित करने का फैसला किया जिनका उत्तर उसे मिल सकता है। वरिष्ठ एओगु शायद मुझे एस्कॉर्ट के रूप में कुछ ट्रांसेंडेंट रियलम मास्टर्स देंगे, लेकिन मुझे नहीं पता कि वास्तव में कितने। हालाँकि जब तक हम एक साथ काम करते हैं, हमारी संभावनाएँ अन्य लोगों की तुलना में बहुत अधिक होंगी। शुरुआत में यह ट्रांसेंडेंट रियलम मास्टर्स के बीच की लड़ाई होगी, लेकिन एक बार जब हम आरोही स्वर्ग चट्टान के शिखर पर पहुँच जाएँगे तो यह कीमियागरों के बीच की लड़ाई होगी और अधिकांश कीमियागरों की ताकत एक रियायती दिशा हो सकती है। इसलिए आपको और मुझे आसानी से ऐसा करना चाहिए हजार साल के दानव फूल को छीनने में सक्षम हो, दियाओ ने मुस्कुराते हुए कहा। अच्छा, तो हम उसके साथ चलेंगे। जिस दिन फूल खिलेंगे उस दिन हम साथ मिलकर काम करेंगे। देवेश ने सिर हिलाया और उस औषधीय तरल पदार्थ को नीचे रख दिया जिसे उसने हाथ उठाने से पहले गाढ़ा किया था। दियाओ अवाक रह गया, इतनी जल्दी? जितनी देर में वे बोल रहे थे, देवेश ने वास्तव में सभी जड़ी बूटियों को औषधीय तरल में संघनित कर दिया था। मंच के शीर्ष पर बैठे बूढ़े लोग, जो प्रतियोगिता की निगरानी के प्रभारी थे, वे सभी शून्य में घूर रहे थे। ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वे विश्वास करने में असमर्थ थे कि उनमें से एक ने पहले ही प्रतियोगिता पूरी कर ली थी। हालाँकि इससे पहले कि वे अपने होश में लौट पाते, अगले ही पल दियाओ ने भी जल्दी से अपना हाथ उठाया, केवल कुछ सांसों से देवेश से पीछे रह गया। तुरंत सेंट ग्रेड अल्केमिस्टों में से एक ऊँचे मंच से नीचे उतरा और देवेश और डियाओ के पास आया। उनके औषधीय तरल पदार्थों की जाँच करने के बाद उन्होंने कुछ हद तक तनावपूर्ण आवाज में उनकी सफल निकासी की घोषणा की। ऊँचे मंच पर बैठे हुए डुवान अपनी दाढ़ी को सहलाते हुए मुस्कुराए। ऐसा लग रहा था कि उन्हें शुरू से ही इस दृश्य की उम्मीद थी। उनकी अभिव्यक्ति शांति की तस्वीर थी, जैसे कि वह बस दोपहर की धूप का आनंद ले रहे हों।
दूसरी ओर ओल्ड मैन डू के पुराने दोस्त शांत नहीं बैठ सके। पीले चेहरे वाले बूढ़े लोगों में से एक ने पूछा, भाई डू, तुम्हें ये दो छोटे राक्षस कहाँ मिले? जिस गति से उन्होंने अपने औषधीय द्रव को संघनित किया, वह मूलतः हमारे गति के बराबर थी। हो हो, यह एक रहस्य है, डू वान मुस्कुराया और अपना सिर हिलाया। मुझे आशा है कि आप सभी कुछ पाउंड मांस काटने के लिए तैयार हैं। मंच पर बैठे कुछ बूढ़े लोगों के चेहरे इन शब्दों से उदास हो गए। उन सभी ने स्पष्ट किया कि डुवान को उनके छोटे से खेल में जीत का आश्वासन दिया गया था और वे सभी मूर्खतापूर्वक उसके जाल में फंस गए थे। लेकिन वे सभी कई वर्षों से पुराने दोस्त थे, इसलिए स्वाभाविक रूप से वे इस तरह की किसी चीज के लिए अपने ऋणों से पीछे नहीं हटेंगे और चीजों को अपने यूनिवर्स बैग से बाहर स्थानांतरित नहीं करेंगे। इसके विपरीत वे सभी इन दो उत्कृष्ट युवा कीमियागरों में काफी रुचि रखने लगे और युवा पीढ़ी को ऐसी आशावादी प्रतिभाओं से भरा हुआ देखकर वे सभी काफी प्रसन्न हुए। पहले टेस्ट में मूल कई सौ प्रतियोगियों में से आधे से अधिक बाहर हो गए। ये लोग निर्धारित समय के भीतर अपनी सभी जड़ी बूटियों को औषधीय तरल में परिवर्तित करने में असमर्थ थे या इस प्रक्रिया में कई बार असफल हुए थे। मीना दूसरे दौर में प्रवेश करने में सफल रही, इसलिए वह काफी खुश थी। पहले दौर के बाद दूसरा तुरंत शुरू हुआ, स्पिरिट एरेस का चित्रण। यूनिवर्स बैग के अंदर mysterious grade midrank pill furnace का उपयोग करते हुए प्रतिस्पर्धी अल्केमिस्ट्स को स्पिरिट एरेस को चित्रित करना था। इस दौर के लिए कोई समय सीमा नहीं थी। जितना अधिक स्पिरिट एरेस को चित्रित किया जा सकता था और उनकी संरचना जितनी अधिक जटिल थी, उतना ही बेहतर था। देवेश और डियाओ ने एक बार फिर आसानी से पहला स्थान हासिल किया। तीसरा राउंड, आग पर काबू। चौथा दौर, औषधीय जड़ी बूटियों की व्यवस्था करना। पांचवां राउंड, छठा राउंड। अंततः अंतिम दौर में गोलियों को परिष्कृत करने की प्रतियोगिता हुई। प्रतियोगियों को आराम करने का कोई समय नहीं दिया गया और केवल एक दिन में ही कीमिया प्रतियोगिता पूरी हो गई। अंत में केवल देवेश और डियाओ ही बचे। मीना चौथे राउंड के दौरान बाहर हो गई थी और हालांकि वह इस परिणाम से थोड़ी निराश थी, फिर भी यह उसके लिए काफी अच्छा प्रदर्शन था। ओल्ड मैन डू की कुछ तारीफों के बाद वह तुरंत फिर से खुश हो गई। पूरी भीड़ के सामने जब प्रतियोगिता का आखिरी दौर आया, डियाओ ने हार मानने की पहल की। एक तो अपनी पिछली प्रतियोगिता से वह पहले से ही जानता था कि वह देवेश का प्रतिद्वंद्वी नहीं था। हालांकि अल्केमिक तरीके से उनकी उपलब्धियां काफी करीब थीं, फिर भी एक छोटा लेकिन स्पष्ट अंतर था। दियाओ भी इतने सारे लोगों के सामने अपनी और देवेश की क्षमताओं को पूरी तरह उजागर नहीं करना चाहता था। पिछले दौर केवल साथ साथ थे, एकल तकनीक की तुलना, इसलिए थोड़ा सा दिखावा करने में ज्यादा समस्या नहीं थी, लेकिन अगर उन दोनों को एक गोली को परिष्कृत करने की पूरी प्रक्रिया से गुजरना पड़ा तो कुछ चीजें जो थीं सबसे अच्छा रखा गया रहस्य निश्चित रूप से उजागर होगा। उनकी कीमिया गति और विधियां बहुत ही असामान्य थीं। अल्केमिस्ट गिल्ड के विशेषज्ञ कुछ हद तक आश्चर्यचकित थे। उन्होंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि डियाओ इतना बड़ा अवसर छोड़ देंगे, लेकिन उनकी उदासीन अभिव्यक्ति और मानसिकता को देखने के बाद वे शांत हो गए। भाई यांग, मैं आज के लिए यहाँ अलविदा कहूंगा। आइए हम जल्द ही फिर से मिलें।
मैं पहले वापस जाऊँगा, नहीं तो मास्टर मुझ पर फिर चिल्लाएँगे, डी याओ ने कहा, और दो ट्रांसेंडेंट रियलम गार्डों के अनुरक्षण के तहत सिटी लॉर्ड्स मेंशन की ओर वापस चला गया। लियूफू ऊँचे मंच पर खड़े थे और उन्होंने घोषणा की कि प्रतियोगिता का विजेता देवेश है और फिर अल्केमिस्ट गिल्ड द्वारा दिए गए पुरस्कारों को मौके पर ही दे दिया। दुर्लभ जड़ी बूटियों से भरा एक यूनिवर्स बैग और एक सेंट ग्रेड गोली भट्टी। असंख्य लोग ईर्ष्या भरी निगाहों से घूर रहे थे। देवेश ने तुरंत सेंट ग्रेड गोली भट्टी मीना पर फेंक दी, जिससे छोटी लड़की इतनी उत्साहित हो गई कि वह उसके पास गई और उसके गाल पर चूम लिया। छोटे दोस्त यांग, यहाँ आओ, डुवान ने मुस्कुराते हुए उसे ऊँचे मंच के एक कोने में जाने का इशारा किया। देवेश ने सिर हिलाया और आगे बढ़ गया। बच्चे, तुम्हारा शिक्षक कौन है? मेरी थ्री रिवर सिटी की अल्केमिस्ट गिल्ड शाखा में आने के बारे में क्या ख्याल है? हम ग्रैंड बोल्डर सिटी की शाखा से कहीं अधिक अमीर हैं और वहाँ बहुत सारी खूबसूरत महिलाएँ भी हैं। यदि आप डुवान का अनुसरण करते रहेंगे तो आपकी भविष्य की संभावनाएँ सीमित हो जाएँगी। यह बूढ़ा गोज पहले से ही कब्र में आधा फुट अंदर है, इसके बजाय आपको हमारे साथ आना चाहिए। जैसे ही देवेश आया, दुवान के पास मौजूद सभी पुराने लोगों ने उस पर ऐसी टिप्पणियों की बौछार शुरू कर दी, जैसे वे देवेश को घूरकर देख रहे थे। देवेश स्तब्ध था, इन बूढ़े बुज़ुर्गों का उत्साह बहुत अधिक था और वह तुरंत उदास हो गया। क्या तुम सब बूढ़े पाते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? दुवान ने बीच में कहा, कब से मैं अधमरा बूढ़ा आदमी बन गया? असल में मेरे सामने ही खजाना छीनने की कोशिश की जा रही है। यदि आप में से किसी ने कुछ और कहने का साहस किया तो यह बूढ़ा डू आपके साथ खड़ा हो जाएगा। दुवान अपनी ऊर्जा बचाएँ, आपकी उम्र में इतना उत्साहित होने का क्या मतलब है? सावधान रहें कि आपकी पीठ पर दबाव न पड़े, कोई हंसा। आपकी उम्र भी कम नहीं है, दुवान ने जवाब दिया। यह जूनियर विभिन्न सीनियर्स की देखभाल के लिए आभारी है, देवेश ने कुछ शब्दों में कहने का मौका लिया, लेकिन जूनियर का अपने पूरे जीवनकाल के लिए अल्केमिक तरीके को अपनाने का इरादा नहीं है। मैं मार्शल दाओ के शिखर पर जासूसी करना चाहता हूँ। कीमिया का अध्ययन करना मेरे लिए मार्शल दाओ की खोज की सराहना करने का एक तरीका है, इसलिए जूनियर को खेद है, लेकिन उसे आपकी अच्छी इच्छा को अस्वीकार करना होगा। बूढ़े लोगों की भीड़ स्तब्ध थी, जब वे देवेश को घूर रहे थे तो उनके होश उड़ गए, यहाँ तक कि डूवान भी अपवाद नहीं था। आप अपने आप को मार्शल दाओ में डुबाना चाहते हैं? कीमिया में इतनी आश्चर्यजनक योग्यता के साथ आप मार्शल दाओ को आगे बढ़ाने पर ज़ोर क्यों देंगे? नवयुवक, क्या तुम नहीं समझते कि तुम में किस प्रकार की क्षमता है? वास्तव में यह उन उपहारों की बर्बादी है जो स्वर्ग ने आपको दिए हैं। यदि आपका उद्देश्य किसी की रक्षा करना है तो आप अपने कीमिया कौशल को बढ़ाकर आसानी से ऐसा कर सकते हैं। जब तक आपका अल्केमिस्ट ग्रेड एक निश्चित बिंदु तक बढ़ जाता है, इस दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे आप प्राप्त नहीं कर सकते, चाहे वह धन हो, विशेषाधिकार हो, प्रतिष्ठा हो, स्थिति हो या सुंदरता हो। इसके अलावा आपको उन्हें स्वयं प्राप्त करने के लिए संघर्ष करने की आवश्यकता नहीं होगी। जब तक आप शब्द बाहर रखेंगे, कोई स्वाभाविक रूप से इसे आप तक पहुँचा देगा। कीमिया ग्रैंडमास्टर बनने के बाद आपको सभी प्रकार के लाभ प्राप्त होंगे, चाहे आप कहीं भी जाएँ, भले ही आप डेमन लैंड या मॉन्स्टर डोमेन पर जाएँ, वे डेमन रेस और मॉन्स्टर रेस पावर हाउस आपको एक सम्मानित अतिथि के रूप में मानेंगे।
बूढ़े लोगों के समूह ने देवेश को मनाने के अपने प्रयास जारी रखे और उसके मन को बदलने के प्रयास में एक शीर्ष स्तरीय कीमियागर बनने की अद्भुत संभावनाओं का श्रमपूर्वक वर्णन किया। मेरी एकमात्र आशा मार्शल दाओ के शिखर तक पहुँचना है, देवेश ने दृढ़ता से घोषणा की, उसकी आँखों में अनिश्चितता का जरा भी संकेत नहीं था। हर कोई अवाक रह गया। मार्शल पीक कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिसे कोई केवल कीमिया अपनाकर हासिल कर सकता था। देवेश के दृढ़ निश्चय को महसूस करते हुए सभी ने आह भरी, क्योंकि वे सभी सोच रहे थे कि वह खुद को बर्बाद कर रहा है। डूवान, आपको इस छोटे लड़के से बात करने में कुछ समय बिताना चाहिए। वह बहुत छोटा और तेज तर्रार है। मुझे डर है कि वह अपने भविष्य को समझने के लिए इतनी दूर तक नहीं देख सकता है। वह बूढ़ा व्यक्ति जिसने पहले देवेश को थ्री रिवर सिटी में आमंत्रित किया था, धीरे से बोला डूवान का कान। डूवान ने हल्के से सिर हिलाया, जब मुझे मौका मिलेगा, मैं उससे बात करूँगा। डुवान को भी स्पष्ट रूप से ऐसा महसूस हुआ कि देवेश की कीमिया के प्रति योग्यता को देखते हुए मार्शल दाव के शिखर का पीछा करना बहुत अधिक बर्बादी होगी। हल्के से खांसते हुए डूवान ने कहा, इस मामले को अलग रखा जा सकता है। अभी के लिए छोटे दोस्त यांग के अपने लक्ष्य होना अच्छी बात है। युवाओं के पास स्वाभाविक रूप से अपने विचार और लक्ष्य होने चाहिए। उसे डर था कि इन बूढ़ों की जोशीली शिक्षाओं का विपरीत असर होगा जिससे अंत में कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए उसने तुरंत विषय बदल दिया। चूँकि आप सभी जुआ खेलने के इच्छुक हैं, इसलिए आपको हारने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। क्या आप सभी हैं तैयार? यह सुनकर बूढ़े लोगों की भीड़ के चेहरे पर अचानक कड़वाहट आ गई और उन्होंने अपने दांत भींच लिए और डूवान की ओर चिल्लाते हुए बोले, तुम बूढ़ी लोमड़ी हो। हालाँकि उन सभी ने इतना कहा, लेकिन उनमें से कोई भी अपने दाव से पीछे हटने वाला नहीं था, इसलिए उन सभी ने अपना अपना यूनिवर्स बैग निकाला और देवेश की ओर फेंक दिया। देवेश ने हाथ बढ़ाया और एक पल में उसके हाथ में पाँच नए यूनिवर्स बैग थे। हे हे, तुम सबको इतना अति आत्मविश्वासी किसने बनाया? दुवान ने देवेश से कहते हुए खुशी से हँसते हुए कहा, छोटे दोस्त यांग, विनम्र होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें जो कुछ भी दिखता है, वह पसंद है तो बस ले लो। उनके यूनिवर्स बैग में जो भी अच्छी चीज़ें थीं, वे सभी उन्हें उपहार में दी गई थीं। फिर जूनियर असभ्य हो जाएगा। देवेश भी मुस्कुराया और इन बूढ़े लोगों की घबराई हुई निगाहों के सामने अपना दिव्य ज्ञान जारी किया और यूनिवर्स बैग की सावधानीपूर्वक जाँच की। पहले यूनिवर्स बैग की सामग्री देखने के बाद देवेश का चेहरा काफ़ी बदल जाता है। यह एक सेंट ग्रेड अल्केमिस्ट का यूनिवर्स बैग होने के योग्य था। इसके अंदर मौजूद हर चीज़ असाधारण थी। स्पिरिट ग्रेड लो रैंक से नीचे कुछ भी नहीं था। और चाहे वह गोलियाँ, जड़ी बूटियाँ, गुप्त कलाएँ या कलाकृतियाँ हों, वस्तुओं की कोई कमी नहीं थी जो सेंट ग्रेड तक पहुँच गया था। वहाँ कई अजीब वस्तुएँ भी थीं जिन्हें देवेश पहचान नहीं सका। लेकिन चाहे जो भी हो, उनके द्वारा छोड़ी गई आभा और ऊर्जा के उतार चढ़ाव से यह स्पष्ट हो गया कि वे सामान्य नहीं थे। देवेश चकित हो गया, लेकिन यह पुष्टि करने के बाद कि इस यूनिवर्स बैग में उसकी ज़रूरत की कोई जड़ी बूटियाँ नहीं हैं, उसने फिर कुछ और चुनने की कठिन प्रक्रिया शुरू की। नौजवान, जल्दी करो, अगर तुम इतनी धीमी गति से काम करोगे तो यह बूढ़ा मास्टर थोड़ा चिंतित होने से खुद को रोक नहीं पाएगा। इस यूनिवर्स बैग का मालिक टिप्पणी करने से खुद को नहीं रोक सका। ओल्ड मैन डू, क्या मैं केवल एक चीज़ ले सकता हूँ? देवेश ने डूवान की ओर अजीब दृष्टि से देखा।
इन इन पुराने दोस्तों के साथ मेरी शर्त एक एक आइटम के लिए थी। डुवान ने धीरे से सिर हिलाया और फिर अचानक शरारती मुस्कुराहट दिखाई, लेकिन मेरे सभी पुराने दोस्त उदार चरित्र वाले हैं जो विशेष रूप से होनहार युवा प्रतिभाओं के शौकीन हैं, इसलिए मुझे लगता है यदि आप उनकी सराहना के संकेत के रूप में कुछ और लेंगे तो उन्हें परेशान नहीं किया जाएगा। क्या यह सही नहीं है भाई चंग? इतना कहकर ओल्ड मैन डू इस यूनिवर्स बैग के मालिक की ओर देखकर कुटिलता से मुस्कुराया।